हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हो आप सभी बच्चे? I hope सभी बच्चे काफ़ी अच्छे होंगे। बच्चा पार्टी, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पे हर एक चैप्टर का वन शॉट है, बट एक चैप्टर जिसका वन शॉट नहीं है, that is alternating current. और आज करीबन साढ़े बारह बजे का समय हो रहा है, दिखा देता हूँ। और ये दिन के साढ़े बारह नहीं बज रहे, ये रात के साढ़े बारह बज रहे। रात के साढ़े बारह बजे मैं यहाँ बैठा हूँ आप लोगों के लिए alternating current का वन शॉट रिकॉर्ड करने के लिए, सो that वो वाला भी जो चैप्टर है हमारा अपने चैनल पर डल जाए। तो sir, what is the motive of this session? Alternating current in one shot, AC in one shot, that's it, that's it बच्चों, एसी इन वन शॉट यही करना है। गाइस, वन शॉट एसी करने से पहले आप मेरे बारे में जान लीजिए थोड़ा सा। Guys, my name is Vinod Kumar Bahl, I am your physics educator. मैं आप सभी बच्चों को फिजिक्स पढ़ाता हूँ। CEO at AVJMS Educare Private Limited, running school project in Dwarka International School and visiting faculty at Allen Rohtak. Right बच्चा पार्टी, अगर आप ध्यान से देखोगे Unacademy में नया क्या है, Unacademy में नया है रेज हैंड फीचर। अब आप अपना हैंड रेज कर सकते हैं, अपने एडुकेटर से डाउट पूछ सकते हैं, अपना, अ, आस्क डाउट फीचर। अब जैसे मान लो अभी साढ़े बारह बजे मैं बैठा हूँ और मुझे गलती से कोई डाउट आ गया, अब मेरे घर पे टीचर नहीं है सॉल्व करने के लिए, वन ऑन वन, अब यार रात के साढ़े बारह बजे तो टीचर से बात नहीं कर सकता ना, तो मुझे उस डाउट को आस्क डाउट पर डाल देना चाहिए ताकि फटाफट उसका आंसर मुझे मिल सके और मेरा क्वेरी सॉर्ट हो जाए, मेरा डाउट सॉल्व हो जाए। अभी तक बच्चों अगर आपने Unacademy का प्लस Subscription नहीं लिया है तो इंडिया के टॉप एडुकेटर्स आपका यहाँ पर इंतजार कर रहे हैं। आइए, आप वेट किस बात का कर रहे हैं? प्लस Subscription लेना है आपको। लेट्स क्रैक बोर्ड एग्जाम्स बच्चा पार्टी। अगर आप यहाँ पर देखोगे ना बच्चों तो बहुत सारे अलग-अलग बैचेस हैं जिसमें आपके विनोद सर पढ़ाते हैं, टेस्ट पेपर भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको क्या करना है, VKARMY code use करना है। इस कोड से मिलेगा आपको टेन परसेंट का ऑफ। Got it guys. उसके बाद बात आती है आइकॉनिक Subscription की, जहां पर मिलता है आपको one on one mentorship, personal mentor, live doubt solving session, weekly report, plus के सारे बेनिफिट, स्टडी प्लानर और पेरेंट कनेक्ट। कोड तो आपको यहाँ पर भी VKARMY ही यूज़ करना है। जैसे ही आप VKARMY use करते हैं कोड आपको मिलता है ten percent off. Got it guys. अगर आप इलेवेंथ क्लास के भी स्टूडेंट्स इसमें कोई देख रहा है तो हर संडे को कॉम्बैट होता है एक बजे। कोड आपको यूज़ करना है V K A R M Y, V K army. Got it बच्चा पार्टी। और अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं, Unacademy इमर्ज आप यूज़ करिए कोड VKARMY, क्योंकि हर सैटरडे, संडे, मंडे, ट्यूसडे आपका होता है पेपर, मॉक टेस्ट दीजिए यहाँ पर, मज़े आएंगे, बढ़िया लगेगा। गॉट इट गाइस। ठीक है बच्चा पार्टी, चलिए अब इसी के साथ यार हम चलते हैं अपने एक ब्लैंक पेज की तरफ जिसमें हमें करना है एसी का वन शॉट। सबसे पहले पहले बच्चों, सबसे पहले पहले जब हम इसका alternating current in one shot कर रहे हैं ना, जब हम alternating current, जब हम alternating current in one shot कर रहे हैं ना भैया, तो ऐसा कुछ भी करने से पहले अपने आप को थोड़ा सा प्रीव्यू, मतलब ये अपना ओवरव्यू जानना बहुत ज़रूरी रहता है। सर ओवरव्यू क्या मतलब, क्या क्यों बोल रहे हो, मतलब क्या, what is the meaning of this? इसका सिर्फ एक ही मतलब है बच्चों कि जानना तो रहेगा ना कि क्या क्या पढ़ना है। लाइक आपको एसी और डीसी का डिफरेंस पढ़ लो आप एक बारी, एसी डीसी का डिफरेंस पढ़ लेंगे, ठीक है ना। पेन बदल देता हूँ एक बारी, होल्ड करिएगा ज़रा, हम्म, फाउंटेन पेन करके देख ले एक बारी। उसके बाद आपका एवरेज करंट की बात पढ़ लेंगे। ये वाला पेन भी सही नहीं है, पेन ये बॉल पेन ही ठीक है, ठीक है ना। और बस थोड़ा सा डार्क कर देते हैं, राइट। सो एवरेज करंट की बात पढ़ लेंगे अपन, अपन लोग यहाँ पर। एवरेज करंट के बाद अगर आप ध्यान से देखोगे ना बच्चे, तो अपने को, अपने को R M S, I R M S, E R M S, sir ये क्या होता है, ये सब बताऊंगा मैं आपको, ये सब बताऊंगा, डोंट वरी अबाउट दिस। फिर अपना सर्किट्स पढ़ेंगे, alternating current में जैसे जो जो भी अलग अलग हमारे पास कंपोनेंट्स होंगे उनके अक्रॉस सर्किट पढ़ेंगे, जैसे अपना आर वाला पढ़ के थे, L capacitor, L R, C R, उसके बाद एल सी आर, ये सब अपना यहाँ पर इस चैप्टर में है जो हम पढ़ने वाले हैं। जब हम ये सब कर लेंगे बच्चों तो अपने पास एक रेजोनेंस का कंडीशन आएगा, ओके सर। और रेजोनेंस के बाद अपने पास क्यू फैक्टर आएगा जो हमें पढ़ना है। रेजोनेंस के बाद अपने को क्यू फैक्टर के बारे में भी पढ़ना है। जैसे ही हम क्यू फैक्टर पढ़ते हैं बच्चों, तो अब इसके बाद अपना पावर का कॉन्सेप्ट आ जाएगा, power in an AC circuits, ठीक है ना, power in an AC circuits. और पावर का कॉन्सेप्ट करने के जस्ट बाद बच्चों, पावर का कॉन्सेप्ट करने के जस्ट बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, अपना ट्रांसफार्मर, अपना ट्रांसफार्मर बच्चों पढ़ेंगे। तो सबसे पहले पहले तो आपको ये डिफरेंस देखना है कि what is AC and what is DC. अगर आप ध्यान से देखोगे ना बच्चों, शुरू करते हैं भैया, पेन को भी बदल ही देते हैं यार, पेन जो है ना ब्रश वाला ही ठीक था। सेंसिटिविटी देख लेते हैं, नहीं ये तो बहुत ही ज़्यादा हो गया, ठीक है ना, यहाँ से देख लेते हैं इसका और ऐसे इसका देख लेते हैं भैया, सही है, हाँ अब सही है, अब सही है, ठीक है। चलो तो अब ज़रा देख ले बच्चों, अब ज़रा देख लिया जाए। Guys if you'll see, if you'll see, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले पहले आपको डायरेक्ट करंट के बारे में देखना है, डीसी।
डीसी का सोर्स कुछ ऐसा है, मतलब ये इसका सिंबल है, ऑपरेटर होता है ना हर एक चीज़ का, तो ये डीसी सिंबल है, डीसी सोर्स। आ रही है बात समझ? ये डीसी सोर्स हो गया आपका। अब डीसी सोर्स में अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो ये पता क्या कहता है कि सर बहुत सारी किताबों में लिखा होता है इसका करंट, इसका जो मैग्नीट्यूड है ना वो कांस्टेंट रहता है। ये सच्चाई नहीं है। सच्चाई ये है कि ये एक यूनिडायरेक्शनल करंट है। क्या सच्चाई है बच्चों? सच्चाई ये है कि ये एक यूनिडायरेक्शनल करंट है। सर ये बात तो सही है, यूनिडायरेक्शनल। हाँ एक चीज़ और याद रख लेना, मैग्नीट्यूड मे और may not constant, magnitude may और मे नॉट कांस्टेंट बच्चा पार्टी, मैग्नीट्यूड अपना कांस्टेंट रह भी सकता है, कांस्टेंट नहीं भी रह सकता। बात समझ में आ रही है? मे और मे नॉट कांस्टेंट। सर कैसे? देखिए अगर यूनिडायरेक्शनल और सेम मैग्नीट्यूड मतलब कांस्टेंट मैग्नीट्यूड होता तो आपने ऐसा लिख दिया, बट ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। लाइक आगे जाकर आप मेरे साथ एक डिवाइस पढ़ेंगे जिसको बोलते हैं रेक्टिफायर। क्या होता है? रेक्टिफायर। रेक्टिफायर असल में एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, तो वहाँ पर डायरेक्ट करंट का जो मैग्नीट्यूड है ना, मतलब वो वेरी करता है समय अनुसार, वो वेरी करता है। हाँ ये बात अलग है कि डायरेक्शन सेम रहेगा, लेकिन वही अब जैसे आप इन्वर्टर देखते हो तो इन्वर्टर वो आप डीसी देते हो, वो एसी में कन्वर्ट करता है उसको। तो alternating current का क्या सीन है, ये यूनिडायरेक्शनल नहीं है। ये क्या करेगा, ये एसी क्या करेगा बच्चों, ये कुछ टाइम पीरियड के बाद अपने डायरेक्शन को रिवर्स करेगा। देखो after a particular time period alternating current reverses its direction. AC जो है वो कुछ समय बाद अपने करंट के डायरेक्शन को रिवर्स कर रहा होगा। Got it guys, is this clear, right? तो यहां तक की हमारी थोड़ी बहुत कहानी थी। सो, अगर कोई आपसे पूछे alternating current is a current whose magnitude varies with time and it reverses its direction after a period of time, सब कुछ पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के बाद ही अपना डायरेक्शन रिवर्स कर रहा होता है। I hope this is clear guys, right बच्चा पार्टी, ठीक है ना। डीसी यूनिडायरेक्शनल, एसी अपना डायरेक्शन रिवर्स करता है after some particular period of time. Already AC generator में चैप्टर सिक्स में आप लोगों को पढ़ाया होगा कि सर, कि सर अगर आप देखते हो तो ई बराबर जो होता है, अगर आप देखते हो तो ई बराबर जो होता है वो E naught sine omega T होता है। बट आपको ये भी पता है कि सर अगर हम आई देखें तो आई तो ई बाई आर होता है। That simply means E naught by R sine omega T. भैया ई नॉट बाई आर क्या है, ई नॉट बाई आर क्या है, I naught only, I naught, this is sine omega T, है ना। तो आई क्या हो जाएगा, I naught sine omega T. Is this clear बच्चों, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? So I is I naught sine omega T, पक्की बात है, बात समझ में आ रही है? I is I naught sine omega T, ये भी सर बात सही है आपकी। अब एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं बच्चों, आपका आपने कहा सर आई बराबर I naught sine omega T, ये क्या होता है, व्हाट इज दिस आई? सारे सारे टर्मिनोलॉजीज को समझना बेटा। इसको बोलते हैं आई इंस्टेंटेनियस, इसको बोलते हैं आई इंस्टेंटेनियस बच्चों। ये है अपना I instantaneous. Is this clear बच्चों? This is your I instantaneous. मेरी बात समझिएगा बच्चों, मेरी बात समझिएगा। ये तो आपका आई इंस्टेंटेनियस है, ये कहानी समझ में आती है। यहां पर जो हमारे घरों में करंट मिलती है ना बेटा, अभी आगे इस टर्म का जिक्र आएगा, आरएमएस, आरएमएस करंट, आरएमएस, इस आरएमएस टर्म का जिक्र आएगा। तो जो भी हमारी सोर्स वोल्टेज या सोर्स करंट जो दिया होगा ना, जो हमारे घरों में हमें मिलता है, जो हमारे घरों में हमें मिलता है, उसको बोलते हैं बच्चों, उसको बोलते हैं आपका आरएमएस करंट या आरएमएस वोल्टेज, आरएमएस करंट या आरएमएस वोल्टेज। ये आरएमएस टर्म आएगा अभी थोड़ी दिनों में, थोड़ी देर में अभी आरएमएस करंट आएगा, तो ये आप पढ़ोगे मेरे साथ। अब जैसे ही आपने ये कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं तो सबसे पहला पहला जिक्र आता है हमारे दिमाग में कि अच्छा करंट जा रहा है और समय अनुसार वेरी भी कर रहा है। अगर तो करंट समय अनुसार वेरी कर रहा है तो मुझे एक बात बताओ सर, मुझे एक बात बताओ सर, एवरेज करंट मिलेगा क्या उसका? यार एक बात बताओ, अब कुछ टी टाइम बाद करंट चेंज हो रहा है तो उसका एवरेज करंट तो मिलेगा। तो सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट आएगा that is average value of current over its period, time period, यानी कि एक कंप्लीट। देखो क्या होता है ना, जब आप देख पा रहे हो तो आप कुछ इस प्रकार से देख पा रहे हो कि सर ये ऊपर और फिर आपका नीचे, तो इसको बोलते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल, इसको बोलते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल, इसको बोलते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल, नीचे वाले को बोलते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल। बात समझ में आ रही है? पॉजिटिव हाफ साइकिल में करंट भैया बढ़ रहा है, देखो जीरो से करंट ऐसा बढ़ रहा है, मतलब ये अपना करंट की वैल्यू बढ़ रही है मैक्सिमम, फिर जीरो, फिर अपना मैक्सिमम, फिर जीरो। सर इसका मतलब थोड़ा सा ना प्रैक्टिकल वे में समझाओ, थोड़े मजे आ जाएंगे। देखो भैया प्रैक्टिकल की कहानी सुनते हैं। आपके घरों में इलेक्ट्रिसिटी आती है? आती है ना, बिल्कुल आती है सर। अब उसमें क्या होता है ना, जब आपका करंट आता है तो जनरली हाउस होल्ड की जो फ्रीक्वेंसी मानी जाती है वो मानी जाती है 50 हर्ट्स। वो कितनी मानी जाती है? 50 हर्ट्स। सर ये 50 हर्ट्स, अच्छा इसको और ऐसा एक ऐसा भी बोल सकते हैं 50 साइकिल्स पर सेकेंड, इसको ऐसा भी बोल सकते हैं 50 साइकिल्स पर सेकेंड। सर ये 50 साइकिल्स पर सेकेंड का मतलब क्या है? What is the meaning of this 50 cycles per second? समझना मेरी बात को, समझना बच्चों मेरी बात को। 50 साइकिल्स पर सेकेंड। सर ये जो 50 साइकिल्स पर सेकेंड है ना, इसका मतलब ये होता है कि एक सेकेंड में, देखो ये एक साइकिल है ना, तो ऐसा एक सेकेंड में 50 साइकिल कवर करंट जो है ना कवर कर रही है। सर मतलब, मतलब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। ओके, करंट बिकम्स, समझना इस बात को, current becomes, current becomes zero zero twice, twice in one cycle.
कैसे सर, क्या मतलब इसका? देखो भैया, करंट शुरुआत हुई, मैक्सिमम भी दो बारी हुई, ये एक, एक अपर मैक्सिमम एक लोअर मैक्सिमम, यहाँ पर पॉइंट पर जीरो हो गई और इस पॉइंट पर आकर फिर से जीरो हो गई। एक, ये तो एक ही साइकिल है ना भैया, ये तो एक ही साइकिल है। एक साइकिल में भैया, इस एक साइकिल में ये और ये, इस एक साइकिल में करंट दो बार जीरो हो गई। तो इसका मतलब जब हमारे घरों में करंट आएगी तो एक सेकंड में सौ बार जीरो होएगी भैया, ऐसे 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 करंट ऐसा ना, मतलब ऐसे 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 ऐसा आ रहा होगा। अब यार इतना ज्यादा फ्लक्चुएशन समझ में नहीं है। तो ये सारी चीजों को देखने के लिए अब अपने को देखना होता है एवरेज करंट। क्या देख रहे हैं? एवरेज करंट, अपना एसी सर्किट का एवरेज करंट। सो आप ध्यान से देखिएगा। Topic number first, topic number first which is what, क्या है topic number first? Sir average current, average current of an AC circuit, और इवन एवरेज करंट भी कौन सा, alternating current ही तो आप ले रहे हो, ठीक है ना। Average current of an AC circuit over a complete cycle, over a complete cycle, मतलब एक कंप्लीट साइकिल के लिए average value of current of an alternating current, average value of AC over a complete cycle. इसको इवन अगर और अच्छे से लिखो तो आप सीधा सीधा ऐसे लिख लो, average value of AC over a complete cycle, ऐसा ही लिख लो भैया, average value of AC over a complete cycle, average value of AC over a complete cycle. बच्चे पार्टी आ रही है बात समझ में? Average value of AC over a complete cycle, got it guys? ठीक है सर, कैसे समझिएगा बात को, बात को समझिएगा बच्चों। Average value of AC over a complete cycle तो हम बोल रहे हैं। अब इसमें क्या करेंगे ना, इसमें क्या करेंगे, आपने कहा सर आई बराबर I naught sine omega T, पर इससे पहले बच्चों मुझे आपको ये समझाना पड़ेगा कि ये एवरेज की कहानी क्या है और ये एवरेज की कहानी हम कैसे घटने वाले हैं। ध्यान से देखिएगा। आपने कहा सर आई एवरेज बराबर अपना, अ, Q by T time period. T का मतलब क्या है? अगर मैं ऐसा बोलूँ आपको, अगर मैं ऐसा आपको ऐसा बोलूँ कि आई एवरेज बराबर भैया आई होता है D Q by D T, हाँ सर, तो डी क्यू क्या होएगा, I D T. अगर मैं डी क्यू का इंटीग्रेशन ले लूँ, अगर मैं इस I D T का इंटीग्रेशन ले लूँ तो स्मॉल क्यू आ जाएगा, स्मॉल क्यू आ जाएगा, हाँ सर। तो इसका मतलब क्यू की जगह मैं ऐसा लिख सकता हूँ I D T का इंटीग्रेशन, और ये जो कैपिटल टी है ये अगर मैं डी टी की इंटीग्रेशन कर दूँ और लिमिट जीरो से टी डाल दूँ तो ऐसा आ गया होगा। तो आज के बाद एवरेज अगर आप लिखोगे तो ऐसा लिखोगे। हाँ एक और बात ध्यान रखना, एनसीईआरटी कैसा लिखती है वो देख लेना। एनसीईआरटी कहती है आई एवरेज, ठीक है ना, तो आई के अंदर आई, आई तो ये, ये तो करंट है, अगर इसके बाहर ऐसा ब्रैकेट लगा दोगे तो ये I average हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये अपना, इसको क्या लिखोगे आप, इसको लिखोगे आई एवरेज आई, अच्छा दोबारा ब्रैकेट लगाओ तो कंफ्यूज हो जाओगे, सिर्फ ऐसा लिख लेते हैं एवरेज करंट, तो ज़्यादा समझ में आएगा। एवरेज करंट, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? Is it clear guys? Yes sir, this is very very clear. Got it बच्चा? ठीक है ना। तो ये आपका ऐसे हो गया। तो आपने कहा सर आई बराबर I naught sine omega t है, और अपने को तो average value of AC over complete cycle देखना है, बिल्कुल देखना है। तो आई एवरेज अगर देखना है तो वो क्या होएगा बच्चे, I D T का इंटीग्रेशन ओवर डी टी का इंटीग्रेशन, I D T का इंटीग्रेशन ओवर डी टी का इंटीग्रेशन। सर आई क्या है, I naught sine omega t into d t का इंटीग्रेशन अपॉन डी टी का इंटीग्रेशन, अपॉन डी टी का इंटीग्रेशन। बात तो सही है। लिमिट्स क्या लगाओगे, जीरो से कैपिटल टी, जीरो से कैपिटल टी। भैया आई नॉट को बाहर निकाल लो, आई नॉट को बाहर निकाल लो, integration of sine omega t into d t. D t का इंटीग्रेशन क्या होएगा बच्चे, डी टी का, ये जीरो से टी है, डी टी का इंटीग्रेशन क्या होएगा, स्मॉल टी, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से टी तक। मेरी बात समझना, बहुत सारे यहाँ पर बायो स्टूडेंट्स भी होंगे जिनको ये इंटीग्रेशन में बड़ी तकलीफ होती है, तो हम यहाँ पर इंटीग्रेशन में डालते हैं बेटा चेन रूल। हम यहाँ पर इंटीग्रेशन में क्या डालेंगे, चेन रूल। तो क्या होगा, जब भी ऐसा इंटीग्रेशन होगा ना, जब भी ऐसा इंटीग्रेशन होगा तो आप पता है क्या करोगे, sir sine omega t into d t, आप ना, आप ना ओमेगा टी को यू मान लोगे, आप यू मान लोगे ओमेगा टी को। अब एक बारी डी यू का, ये तो आपका इंटीग्रेशन, एक बारी d u by d t कर लो, यानी d by d t of omega t. तो भैया जब ऐसे कर रहे हो आप d by d t of omega t, तो इस केस में सीधा सीधा आपका क्या हो जाएगा, इस केस में ओमेगा आपका बाहर आ जाएगा, बराबर ओमेगा आ गया। आपने कहा sir d u by d t बराबर ओमेगा, अगर ऐसी बात है तो डी टी क्या हो जाएगा, डी टी को सामने भेजो, ओमेगा नीचे आओ, तो डी टी क्या हो जाएगा, डी यू बटा ओमेगा। अगर ऐसी बात है तो डी टी क्या हो गया, डी यू बटा ओमेगा। तो सर इसको आप ऐसा नहीं लिख सकते क्या, इसको आप ऐसा नहीं लिख सकते क्या, sine of u into d u लिख सकते हैं, साइन यू का integration minus cos u upon, और, और अच्छा डी यू तो है ही, डी यू अपॉन ओमेगा भी आएगा, तो minus cos u by omega, यानी minus cos omega by minus cos omega t by omega, क्योंकि यू आपका ओमेगा टी है। आई बात समझ में? चलो अब इसको समझते हैं ज़रा। इसका शॉर्ट ट्रिक भी मैं दे रहा हूँ आपको कि अगर आपको इंटीग्रेशन करना है, जैसे साइन ओमेगा टी है, उसको बस उसके डिफरेंशिएशन डिवाइड मार दो, उसको बस उसके डिफरेंशिएशन से डिवाइड मार दो। अगर ऐसी बात है तो भैया ये यहाँ से ऐसे हो जाएगा आई नॉट बाई, इसकी जगह तो अपना टी माइनस जीरो हो ही गया, इधर साइन ओमेगा टी मतलब माइनस कॉस ओमेगा टी, और मैंने आपको कहा था इसके डिफरेंशिएशन से इसको डिवाइड मार दो, तो ये हो जाएगा ओमेगा जीरो से टी तक। ओमेगा बाहर निकालो, I naught by omega t, अंदर आएगा बच्चे माइनस भी बाहर निकाल दो, अंदर आएगा कॉस ओमेगा की जगह टू पाई बटा टी, स्मॉल टी, जीरो से कैपिटल टी। अब एक काम करिए, उधर लेके चलते हैं, किधर लेके चलते हैं, इधर। तो सर आई एवरेज बराबर minus I naught by omega T, minus I naught by omega T. इधर से आप देखिएगा cos two pi by small capital T, small T की जगह एक बार कैपिटल टी बच्चे, minus cos zero, minus cos zero, T से टी कट गया। So I average is going to be, I average is going to be minus I naught by omega T, minus I naught by omega T अपना cos two pi, cos two pi कितना होता है वन, माइनस कॉस जीरो कितना होता है वन, वन माइनस वन जीरो। तो आप कहेंगे सर आई एवरेज बराबर जीरो। सर ये क्या है असल में, average value of AC over a complete cycle है जीरो। सर कैसे, सर कैसे, अरे भैया देखो positive negative positive negative, average value तो जीरो हो गया ना। देखो बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है, जीरो हो गया, फिर बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है, मैक्सिमम हो गया, फिर जीरो हो गया। अगर एक जगह से मान लो एक प्लस टेन है दूसरा माइनस टेन है तो खत्म हो गया ना, प्लस टेन माइनस टेन जीरो खत्म हो गया, राइट बच्चों। तो प्लस टेन माइनस टेन खत्म हो गया। इज इट क्लियर बच्चा पार्टी? ये है आपका average value of AC over complete cycle. Sir जरूरी थोड़ी है कंप्लीट साइकिल, चलो एक काम करते हैं कंप्लीट साइकिल खत्म करते हैं, हाफ साइकिल की बात करवा दो, हाफ साइकिल से एक बारी बात करवा दो, वो टॉपिक पढ़ेंगे अभी। यहाँ तक आपने नोट कर लिया होगा बच्चा पार्टी, नहीं करा तो अपना स्क्रीनशॉट ले लो इसका या पॉज करके अपना नोट करना शुरू करो, क्योंकि वैसे भी प्रीमियर वीडियोज है। अब इसके बाद आएगा बच्चों average value of AC over half cycle. क्या सर समझना इस बात को, समझना इस बात को sir, sir average value, average value of AC over half cycle, over half cycle. इसमें कुछ नहीं है बच्चों, ये बहुत सिंपल है। आपने कहा सर आई एवरेज क्या होगा, I D T का इंटीग्रेशन बाई डी टी का इंटीग्रेशन। सर आई तो I naught sine omega T है, सर आई तो I naught sine omega T है, हाँ सर, लेकिन लिमिट्स कहाँ से कहाँ तक लगेगी? तो अब इसको थोड़ा नीचे लिखूंगा, लिमिट्स कहाँ से कहाँ तक लगाओगे बच्चे, लिमिट्स लगाओगे बेटा जीरो से टी बाई टू तक, क्योंकि हाफ साइकिल की बात हो रही है ना, और हाफ साइकिल का मतलब पूरे साइकिल का आधा समय। आई की जगह I naught sine omega T लगाओ जैसे लगा रहे थे, इंटू डी टी, ठीक है ना, ये बाहर निकालो जीरो से टी बटा टू, नीचे आपका हो जाएगा स्मॉल टी जीरो से T by two, again I naught बटा ये क्या हो जाएगा टी बाई टू, इधर आ जाएगा आपका minus cos omega T by omega zero से T by two, again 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 बाहर निकालो, ये टू ऊपर भेजो तो टू आई नॉट बाई अपना ओमेगा टी बाहर आ जाएगा, इधर क्या आएगा माइनस कॉस ओमेगा की जगह टू बाई टू, अच्छा माइनस भी बाहर निकाल लो, two pi by T small T zero से T by two, yes sir, okay, minus two I naught by इधर से क्या होगा two pi by T into capital T, इधर से आपका cos two pi by T, एक बारी स्मॉल टी की जगह टी बाई टू माइनस एक बारी कॉस जीरो। भैया टी से टी कट गया, टू से टू कट गया, बाहर आया minus I naught by pi, अंदर क्या बच रहा है, टी से टी कट गया, टू से टू कट गया, cos pi minus cos zero. बेटा sir minus I naught by pi समझ में आ रहा है, कॉस पाई क्या है minus one, minus cos zero क्या है माइनस वन, तो minus I naught by pi और इधर से आ जाएगा माइनस टू, माइनस से माइनस खत्म करो, ये आया two I naught by pi, ये आया two I naught by pi. आई बात समझ? और you can say, और you can say two I naught by pi is like three point one four one, तो ये आपका अप्रॉक्सीमेटली आता है ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो सेवन, एक मिनट एक मिनट एक minute, this is going to be आपका टू बाई लगभग one point five seven, so this is going to be आपका, अ, अगर टू बाई, अ, अगर ये तीन सौ होता तो दो बाई डेढ़ सौ, आई नॉट बाई डेढ़ सौ यानी कि हज़ार बाई डेढ़ सौ, पंद्रह छः, तो ये zero point six three seven आएगा, ये zero point six three seven I naught आएगा approximately, approximately zero point six three seven I naught आएगा। कहने का मतलब ये है कि जो एवरेज, देखो एक तो मैक्सिमम वैल्यू बन रही है, मैक्सिमम वैल्यू जितनी बन रही है उसका zero point six three seven times होगा average value of the over the half cycle. बात समझ में आ गई सर? जैसे ही average value over half cycle है ना, उसी तरीके से ईएमएफ भी बनती है। यहां तक नोट कर लिया होगा आई होप आप लोगों ने, मैं तो आगे चल रहा हूं, आप देखिएगा। अब हम पढ़ेंगे बच्चों, अब हम पढ़ेंगे बच्चा party average value of AC over, okay, average value of EMF over half cycle और फुल साइकिल, और फुल साइकिल। भैया हाफ साइकिल में तो two E naught by pi हो गया और फुल साइकिल में जीरो, तो फुल साइकिल में वहाँ भी जीरो यहाँ भी जीरो, बात एक ही हो गई। Is this clear sir? ये average value over half cycle का मतलब क्या है बेटा? अगर एक रेजिस्टर है ना, एक रेजिस्टर में अगर डायरेक्ट करंट का सोर्स कुछ चार्ज भेज रहा है कुछ समय में, उतना ही चार्ज ऑल्टरनेटिंग सोर्स जो भेज रहा है, so that current is known as average value of current और of AC over half cycle. आई बात समझ? यहां तक की कहानी क्लियर है? Got it. अब चलते हैं बच्चों, मैंने एक टर्म बताया था आपको, RMS value of current, that is a very very important term, RMS value of current. क्या sir? RMS value of current, वही तक पहुंचते हैं। सो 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 हाँ पहले ये समझ लो, ठीक है ना, आरएमएस की बात समझ लो। आरएमएस क्या बोलता है? Root mean square, root mean square, ठीक है ना, रूट मीन स्क्वायर। एनसीईआरटी कहता है कि पहले विश्वास करो फिर इस्तेमाल करो, सॉरी, ठीक है, पहले पहले अपना मीन करो, पहले स्क्वायर करो, पहले स्क्वायर करो, फिर एवरेज निकालो, फिर एवरेज निकालो, और फिर और फिर और फिर अपना रूट करो, फिर रूट करो। कैसा? देख भाई, ये है आपका I square average root, NCERT तो ऐसा कहता है। और आपको पता है आई एवरेज क्या है? I D T, तो I square D T, I square D T, right, और इसका नीचे आपका डी टी और इसका हो जाएगा आपका रूट। आई बात समझ में? और इसका हो जाएगा आपका root. So this is R M S value of current, R M S value. तो आर एम एस क्या कहता है? Root mean square. Sir ये आर एम एस का क्या मतलब है, जो अभी आपने एवरेज वैल्यू की डेफिनेशन बोली, सेम का, कहानी है बच्चे। अगर आर रेजिस्टर है, इसके अक्रॉस डायरेक्ट करंट का सोर्स या डीसी कुछ करंट भेजेगा तो कुछ स्मॉल डी टी टाइम में कुछ हीट प्रोड्यूस होगा, उतना ही हीट अपना, अपना ऑल्टरनेटिंग सोर्स जो प्रोड्यूस करेगा, that current is known as RMS. अच्छा, आरएमएस वैल्यू ऑफ करंट को आप आई इफेक्टिव भी बोल सकते हो या आई वर्चुअल भी बोल सकते हैं, आई वर्चुअल भी बोल सकते हो या फिर अपना आई आरएमएस। आ रही है बात समझ में? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है यहाँ पर? Got it? Is this clear? Yes sir. समझने की कोशिश करना बच्चों, समझने की कोशिश करना। अगर मैं आपको कहूँ कि आई करंट है which is I naught sine omega t, और ये आई करंट जो है ना सर्किट एक रेजिस्टर आर में जा रहा है for small time D T, ये कितना हीट प्रोड्यूस करेगा सर? डी एच। वो क्या होगा? वो होगा I square R D T, वो होगा I square R D T, ठीक है ना। इतना ही हीट एक effective value of AC produce कर रहा है। इफेक्टिव मानी अभी अपने को नहीं पता इफेक्टिव क्या है, अभी आप समझो। तो आई इफेक्टिव क्या हो गया बच्चे? उसने जो हीट प्रोड्यूस करा होगा वो क्या होगा? Heat produce by I effective, so I effective का स्क्वायर इंटू आर इंटू मान ले टोटल टी टाइम पीरियड में कर रहा है, मान ले जीरो से एक पूरा कंप्लीट साइकिल में कर रहा है। तो ये फर्स्ट है और ये सेकंड है। अगर मैं यहाँ से एच निकालूँगा, अगर मैं यहाँ से एच निकालूँगा तो क्या होगा? डी एच का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, यानी I square R R D T का इंटीग्रेशन हो गया, हाँ या ना? Got it sir? ये तो बात सही है आपकी। अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो सर एक बात बताओ, सर एक बात बताओ, ये तो ऐसा हो गया। अगर मैं कहूं कि यार ये भी एच है और ये भी एच है, तो यहां से क्या होएगा? I square R D T का integration is going to be equal to I effective square R into T. भैया टी से डिवाइड मारो, I square R D T by T से डिवाइड मारा, ठीक है ना, इसका तो इंटीग्रेशन है, बराबर आई इफेक्टिव का स्क्वायर। आपको ये नहीं समझ में आ रहा क्या कि ये आई स्क्वायर, देखो पहले आपने स्क्वायर किया, पहले आपने स्क्वायर किया, फिर आपने, फिर आपने देखो मतलब I square into D T by D T का इंटीग्रेशन, तो कहीं ना कहीं ये स्क्वायर वाला और मीन वाला और उसका इंटीग्रेशन, अगर इसका रूट कर दूं तो भैया आई इफेक्टिव आई गया, अगर इसका रूट कर दूं तो आई इफेक्टिव आ गया कि नहीं आ गया? आई इफेक्टिव किसके बराबर आ गया हिसाब से? आर एम एस के बराबर। अरे भैया आई स्क्वायर डी टी का इंटीग्रेशन अपॉन डी टी का इंटीग्रेशन, देख ये लिखवाया था आई स्क्वायर डी टी का इंटीग्रेशन अपॉन डी टी का इंटीग्रेशन, ठीक है ना। और अगर इसका रूट कर दूं तो ये I R M S आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? स्क्वायर का रूट कर देंगे I square D T upon T, ठीक है ना। एक काम करना, आर से आर सीधे ही काट दें तो आर तो खत्म ही हो गया, आर से आर काट गया, आर तो खत्म हो गया, तो I square D T upon T, इस टी को आप क्या लिख सकते हो, डी टी का इंटीग्रेशन जीरो से टी तक, और इसका अगर रूट कर दो तो ये I R M S नहीं हो जाएगा, तो आई इफेक्टिव किसके बराबर हो गया, I R M S के बराबर, यानी I effective I R M S बात तो सेम ही है। तो इसका मतलब सर, इसका मतलब सर I R M S का स्क्वायर जो आएगा that is going to be under root I square मानी I naught square sine square omega T, क्योंकि आई कितना है, आई है I naught sine omega T, I है आई नॉट साइन ओमेगा टी। तो सर यहाँ से ऐसा आ जाएगा, और अपना वन बाई टी तो है ही है, इसको छोड़ देते हैं, ठीक है ना, ये ऐसे हो गया, अपना, अपना वन बाई टी तो है ही है, इसको ऐसे का ऐसे रहने देते हैं। सर एक बात बताइए, इसके बाद अगर आप चलोगे तो I R M S का जो स्क्वायर आएगा that is going to be one by T तो है ही है, आई नॉट स्क्वायर भी है वो बाहर आ जाएगा, आई नॉट स्क्वायर बाहर आ जाएगा, ठीक है ना। तो सीधा I naught square by T डालो, और इंटीग्रेशन ऑफ बच्चे साइन स्क्वायर ओमेगा टी है, ठीक है ना। और यार डी टी तो था ही था, डी टी तुम भूल गए। एक बात बताऊं आपको, एक बात बताऊं, two sine square theta is equals to one minus cos two theta होता है, is equals to one minus cos two theta होता है। तो साइन स्क्वायर थीटा क्या होगा, one minus cos two theta by two, one minus cos two theta by two. तो इसका मतलब यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा की जगह आप क्या लिखोगे, one minus cos two omega T by two into D T. आई बात समझ? सर टू बाहर निकाल लो, सर टू बाहर निकाल लो, आप लिमिट्स लगा सकते हो, आप जीरो से टी तक टू बाहर निकालो। तो I R M S का स्क्वायर बराबर I naught by two T, यहां पर देखो one into D T, one का इंटीग्रेशन स्मॉल टी, तो आप लिख लो एक बारी, एक बारी लिख लो वन इंटू डी टी का इंटीग्रेशन जीरो से टी तक माइनस अपना cos two omega T into D T का इंटीग्रेशन जीरो से टी तक। आपको तो पता है, देखो I R M S का square is going to be I naught by two T, इधर से देखना वन इंटू डी टी का इंटीग्रेशन अपना स्मॉल टी जीरो से टी तक minus cos two omega T का इंटीग्रेशन, कॉस का डिफ्रेंसिएशन माइनस होता है पर इंटीग्रेशन प्लस होता है, साइन टू ओमेगा टी। और आपको समझाया था इसको डिवाइड करो इसके उस टर्म से जिसमें अपना जिसका इसका जिसने एक्स की जगह ले रखी थी उसके डिफ्रेंसिएशन से, तो टू ओमेगा डिवाइड हो गया, वो भी जीरो से कैपिटल टी तक। भैया टू ओमेगा तो ठीक है, तो I R M S का स्क्वायर जो होगा that is going to be I naught by two T इसकी जगह कैपिटल टी हो गया, माइनस इधर वन बाई टू ओमेगा आ गया, तो इधर आ जाएगा आपका साइन ऑफ, साइन ऑफ, थोड़ा ऊपर कर रहा हूं मैं, ठीक है ना, इधर आ जाएगा आपका sine of two into two pi by T, small T की जगह एक बारी कैपिटल टी माइनस एक बारी जीरो। आई बात समझ? यस सर। तो इसका मतलब आई आर एम एस का स्क्वायर जो हो रहा है वो हो रहा है I naught by two T, T minus one by two omega, इधर आपका sine of four pi minus sine zero. भैया साइन फोर पाई भी जीरो होता है, साइन जीरो भी जीरो होता है, तो आई आर एम एस का जो स्क्वायर आ रहा है आपके पास वो आ रहा है I naught by two T into सिर्फ टी। तो इसका मतलब आई आर एम एस का आई नॉट स्क्वायर, सॉरी हर एक जगह आई नॉट स्क्वायर है बेटा, मैंने आई नॉट स्क्वायर लगाना भूल गया, ठीक है ना, हर एक जगह आई नॉट स्क्वायर है। गॉट इट? ठीक है सर। तो आई आर एम एस हो गया I naught square by two, तो आई आर एम एस क्या होएगा? That is going to be I naught square by two, यानी आई आर एम एस हो गया बेटा I naught by root two, क्योंकि ये तो आर एम एस स्क्वायर है ना, आई आर एम एस क्या हो जाएगा? रूट हो जाएगा, यानी I naught by root two. आज के बाद कोई आपसे पूछे root mean square value of current, आप मैक्सिमम वाली वैल्यू को रूट टू से डिवाइड मारो। अगर ई आर एम एस पूछे तो आप maximum value of E M F को रूट टू से डिवाइड मारो, तो आप maximum value of E M F को रूट टू से डिवाइड मार दो, कहानी खत्म हो गई। आई आर एम एस भी मिल गया, ई आर एम एस भी मिल गया। ई आर एम एस वही है कि भैया डीसी सोर्स ने कितना हीट प्रोड्यूस करा, ठीक है ना, उस स्मॉल डी टाइम में, उतने ही टाइम में अपना एसी सोर्स ने जो हीट प्रोड्यूस करा, so that AC source is अपना ई आर एम एस या फिर आई आर एम एस। भैया यूनिट तो आई आर एम एस का भी एम्पेयर है, ई आर एम एस का भी वोल्टेज है, यहाँ तक की कहानी क्लियर है। तो आपके पास ये सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए भैया कि भाई अपने को करना क्या है, इतने सारे कॉन्सेप्ट्स अपने पास क्लियर है। अब जो हमारा कॉन्सेप्ट बचता है, अब जो हमारे कॉन्सेप्ट्स बचते हैं वो क्या है वो मैं बता देता हूँ। अब सबसे पहला पहला जो कॉन्सेप्ट बचेगा that is going to be बच्चा party phasor diagram, that is going to be phasor diagram. Sir phasor diagram क्या है? फेजर डायग्राम, फेजर डायग्राम से पहले एक काम करता हूं, एक दो सवाल आपको करवा देता हूं मैं, राइट बच्चा पार्टी, एक दो सवाल करवा देता हूं ताकि आपको थोड़ा बढ़िया सा आइडिया हो जाएगा। तो देखो बच्चों, सवाल ना यार बहुत इजी पूछेगा आपसे, अ, मतलब बहुत ही, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन पूछने वाला है आपसे। जैसे मान लो उसने पहला ही सवाल पूछ लिया आपसे कि sir, sir peak value, peak value of an alternating voltage, ठीक है ना, peak value of an alternating voltage applied, applied to a 50 ohm resistance, to a 50 ohm resistance is 10 volt, is 10 volt, ठीक है ना। So find the, find the RMS current, find the RMS current If the voltage frequency, if the voltage frequency is 100 hertz, 100 hertz, find the equation for, find the equation for the instantaneous current, instantaneous current बच्चा party, find the equation for the instantaneous current. I hope this is clear. बात समझना बच्चों, बात समझना इस केस में जब ऐसा बोलता है ना कि peak value of an alternating voltage is applied is इतना 50 ओम इज 10 वोल्ट, पीक वैल्यू का मतलब ई नॉट की बात पूछ रहा है। पीक वैल्यू का मतलब किस चीज़ की बात पूछ रहा है? ई नॉट की बात पूछ रहा है आपसे। गॉट इट? पीक वैल्यू का मतलब ई नॉट की बात पूछ रहा है और ई नॉट कितना है? 10 वोल्ट। और आपको आर कितना दे रखा है? 50 ओम। आर एम एस करंट पूछ रहा है, आई आर एम एस। सबसे पहले पहले आप आई नॉट तो निकाल लो। आई नॉट क्या होगा भैया? E naught by R. I naught क्या होगा? ई नॉट बाय आर। बात आ रही है समझ में? यस सर, आई नॉट तो ई नॉट बाय आर होगा। ओके, तो अपना आई आर एम एस क्या होएगा फिर? आई नॉट बाई रूट टू। इसका मतलब this is going to be E naught by R into root two, ठीक है ना। ई नॉट कितना है? दस बाई पचास और अपना रूट टू, यानी रूट टू ऊपर चला जाएगा तो नीचे आ जाएगा टेन। बात समझ में आ गई? यानी कितना? One point four one four by अपना टेन, यानी ये हो जाएगा zero point one four one four ampere approximately. इतना हो गया आई आर एम एस। और अब इक्वेशन पूछ रहा है इंस्टेंटेनियस करंट की, तो आपको पता होना चाहिए कि आई बराबर, आपको पता होना चाहिए आई बराबर आई नॉट साइन ओमेगा टी होता है, और ओमेगा बराबर आपको पता है टू पाई न्यू होता है। So I is going to be I naught sine two pi nu t, यानी आई नॉट कितना है? आई नॉट है आपका टेन बाई फाइव, यानी वन बाई फाइव, यानी जीरो पॉइंट टू, हाँ है ना। आई नॉट तो आपको क्या हो जाएगा? वन बाई फाइव, ठीक है ना। और साइन इधर से टू पाई, न्यू कितना दे रखा है, फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है? हंड्रेड हर्ट्स, तो टू पाई को हंड्रेड से मल्टीप्लाई मारो और यहाँ से अपना टाइम करो। So this is going to be one by five यानी zero point two, zero point two sine of two hundred pi t ampere. Milli ampere करना है तो इसको अपना टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना। Is it clear? What is this? Instantaneous value of current. What is this? Instantaneous value of current बच्चा party, instantaneous value of current. हाँ है ना? क्लियर है यहाँ तक की कहानी? ऐसे क्वेश्चन भी आपसे बेसिक बेसिक लेवल पे पूछ सकता है बच्चों। इसी के जस्ट बाद जो हमारी कहानी है ना, अब हमारी कहानी आएगी फेजर डायग्राम। क्या? फेजर डायग्राम, एक ऐसा डायग्राम, फेजर डायग्राम, ठीक है ना। इसे क्यों लग रहा है कि इसका टिप खराब सा हो गया? चलो खैर देखते हैं।
फेजर डायग्राम बेटा, ठीक है ना। फेजर डायग्राम एक ऐसा डायग्राम बच्चों, एक ऐसा डायग्राम जो बेसिकली आपका ईएमएफ और करंट को रोटेटिंग वेक्टर से दिखाता है और हमें बताता है कि करंट और ईएमएफ का क्या फेज डिफरेंस है या क्या फेज डिफरेंस नहीं है। हमें बताता है कि करंट और, अ, ईएमएफ का क्या फेज डिफरेंस है और क्या फेज डिफरेंस नहीं है। तो आप सीधा-सीधा यहाँ पर एक चीज़ बोल सकते हो बच्चों, आप सीधा-सीधा यहाँ पर एक चीज़ बोल सकते हो कि सर अगर अपने को फेजर डायग्राम की बात देखनी है, इसको आप आर्गन डायग्राम भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? A R G A N D, Argand diagram, right. इसको आप आर्गन डायग्राम भी बोल सकते हो। यहाँ पर क्या हो रहा है बच्चे, यहाँ पर बेसिकली आप रोटेटिंग वेक्टर्स के थ्रू, यहाँ पर आप रोटेटिंग वेक्टर्स के थ्रू, जैसे मान लेते हैं ये आपका आई हो गया और ये आपका, ये आपका, रुको, ये आपका मान लेते हैं आई हो गया, ये आपका ई नॉट हो गया, ये आई नॉट हो गया। तो यार एक चीज़ देखना, okay, this is your I and this is your E, और आप यहाँ पर देखो, अगर आप ऐसा देख रहे हो तो this is your omega T, कुछ भी एंगल, और ये आपका समथिंग फाई। तो ई क्या होगा? E naught sine omega T, but current is something ahead of E M F, तो करंट क्या हो जाएगा? I naught sine omega T plus phi. एक फाई क्या है यहाँ पर? Phase, phase difference. Sir ये फेज डिफरेंस क्या है बच्चों? देखो, एक तो ऐसा हो रहा है कि भैया करंट जिस समय शुरू हो रहा है, मतलब ईएमएफ जिस समय शुरू हो रहा है, करंट भी उसी समय शुरू हो रहा है, मैक्सिमम भी एक साथ हो रहे हैं, मिनिमम भी एक साथ हो रहे हैं। एक ऐसा भी समय आ सकता है कि करंट जब, कि जब ईएमएफ शुरू हुआ तो करंट जो है ना, करंट जो है ना उसके बिल्कुल 180 डिग्री पीछे स्टार्ट हो रहा है। बात समझ में आ रही है? यानी जब ईएमएफ अपना पॉजिटिव साइकिल में, करंट ईएमएफ अपना पॉजिटिव हाफ साइकिल में था, तो करंट उस समय अपना नेगेटिव हाफ साइकिल में था, नाइन्टी, वन एटी डिग्री का फेज डिफरेंस था। एक एग्जांपल बता रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, मतलब जनरली आप अभी सर्किट्स पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि कितना कितना फेज डिफरेंस कौन कौन सी चीज़ में होता है। ये है आपका एक आर्गन डायग्राम, ठीक है ना। अब ये इस, इसी डायग्राम के थ्रू ना आप ये बता सकोगे कि करंट ईएमएफ से आगे जा रहा है या ईएमएफ करंट से आगे जा रहा है, कौन किससे आगे कौन किससे आगे नहीं है। तो इसके लिए अपने को पढ़ना पड़ेगा ऑल्टरनेटिंग, मतलब, अ, एसी सर्किट्स, ठीक है ना। इसके लिए अपने को पढ़ना पड़ेगा एसी सर्किट्स। मतलब आप देखो एक ऐसा एसी सर्किट जिसमें या तो सिर्फ रेजिस्टेंस हो, या तो सिर्फ इंडक्टर हो, या तो सिर्फ कैपेसिटेंस हो, ऐसा करके। तो आप ये कह सकते हो सर, आप ये कह सकते हो सर, पहला एसी सर्किट, एसी सर्किट, ठीक है ना, AC circuit containing resistance only, AC circuit containing resistance only. क्या मेरी बात समझ में आ रही? क्या मेरी बात समझ में आ रही? AC circuit containing resistance only. Is it clear बच्चों? तो AC circuit containing resistance only. एक सेकंड ज़रा होल्ड करना आप लोग, फाइल को ज़रा ठीक करें। ओके, यानी कि अपने को थोड़ा सा गैप मेंटेन करें, ठीक है। AC circuit containing resistance only. ध्यान से देखिएगा बच्चों, ये आपका आर है, ये एसी सोर्स है, ये क्या है? एसी सोर्स है, ये क्या है? एसी सोर्स है। So this is going to be E naught sine omega t, this is going to be E naught sine omega t. E is like आपका E naught sine omega t. Sir I आप देखो, ई तो आपका E naught sine omega t है ही है, आई क्या होगा बच्चे? I is going to be E naught by R, E naught by R sine omega t. बात समझ में आ रही? I is going to be E naught by R sine omega t. What is this? I naught. So I बराबर I naught sine omega t. आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर भी साइन ओमेगा टी, यहाँ पर भी साइन ओमेगा टी। वो जो फाई जैसा जो फेज एंगल था ना, फेज डिफरेंस था, वो यहाँ पर है ही नहीं। इसका मतलब फेज डिफरेंस क्या है? जीरो है। इसका मतलब भैया फेज डिफरेंस जीरो है। मानी current and EMF are in same phase, मतलब I and E are in same phase. इसका मतलब ये है बच्चों, इसका मतलब ये है, अगर आप इसका ग्राफ बनाओगे या डायग्राम बनाओगे तो ये कुछ इस प्रकार से होगा। ये आपका ओमेगा टी के साथ ई वर्सेस आई कर्व है, E and I curve versus omega t. तो ये कुछ इस प्रकार से बनेगा बच्चों, ये कुछ इस प्रकार से बनेगा कि सर ये मान लेते हैं ऐसा बन जाता है। ये आपका ई एम एफ है, ये ई नॉट है, ठीक है ना, और ये आपका ई एम एफ का कर्व है। और ये मैं करंट का ना थोड़ा सा इससे नीचे बना रहा हूँ। What is the reason behind that? क्योंकि भैया आई जो है ना वो आई नॉट बटा आर है, ठीक है ना, और, अ, सॉरी आई नॉट जो है वो अपना ई नॉट बटा आर है। आई नॉट जो है that is going to be E naught by R. अब आई नॉट तो ई नॉट बाई आर है, इसका मतलब समझ रहे हो, आई नॉट तो ई नॉट बाई आर है। तो ये कुछ ऐसी सी कहानी है, ऐसा से कुछ सिचुएशन है बच्चों। आई नॉट तो ई नॉट बाई आर है, तो ई नॉट से तो आर डिवाइड, डिवाइड करोगे भाई, कोई भी चीज़ डिवाइड करोगे छोटा ही आएगा ना, समझ में आया कि नहीं आया? तो ये अपना मैक्सिमम करंट आई नॉट आ गया। अगर इसका फेजर डायग्राम बनाओगे तो कुछ इस प्रकार से बनेगा, अगर इसका फेजर डायग्राम बनाओगे तो वो कुछ इस प्रकार से बनेगा। ये आपका आई और ये आपका ई नॉट, रोटेटिंग वेक्टर्स है ये, समझ में आया कि नहीं आया? सॉरी, ये आपका आई और ये आपका वी आर का फेजर, दोनों के दोनों क्या बना रहे? ओमेगा टी, दोनों के दोनों क्या बना रहे? ओमेगा टी। बात समझ में आ रही है? तो ये इसका फेजर डायग्राम हो गया।
कुछ इस प्रकार से होता है। आ रही है बात समझ? जरूरी नहीं है ना सिर्फ आर आर पढ़ेंगे। अब एक काम करते हैं, एक और डायग्राम पढ़ते हैं, एसी सर्किट कंटेनिंग इंडक्टर, वहां से थोड़ी सी और क्लियरिटी हो जाएगी, वहां से थोड़ा सा और अपने को इंप्रेशन पता चल जाएगा कि हमें क्या चीज़ कैसे करनी है। राइट बच्चा party, I hope this diagram is clear to you. अब पढ़ते हैं AC circuit containing inductor only. तो एक बार देख लेते हैं, मतलब like AC circuit containing inductor, ठीक है ना। सपोज करते हैं भैया, सपोज करते हैं भैया आपका, आपका हम लोग क्या पढ़ रहे हैं यहाँ पर, एसी सर्किट, ठीक है ना। हम लोग यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं, AC circuit containing inductor only, ठीक है ना भैया, AC circuit containing inductor only, है ना, AC circuit containing inductor only. हम पढ़ रहे हैं AC circuit containing inductor only. ज़रा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, ज़रा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। अगर आप देखोगे ना यहाँ पर, आपने कहा sir AC circuit containing inductor only, inductor connect करो और यहाँ से एसी सोर्स लगाओ, ये इंडक्टर हो गया, this is your E naught sine omega t, this is your E naught sine omega t. Concept को समझने की कोशिश करना, कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करना सर। जब आप करंट पास कराओगे तो बैक ईएमएफ होगा कि नहीं होगा? चैप्टर सिक्स के तहत बैक ईएमएफ होगा। So there will be back EMF, यानी कि that is going to be, that is going to be minus L D I by D T. मान के चलते हैं, मान के चलते हैं कि भैया रेजिस्टेंस जीरो है, रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल है, मान के चलते हैं। तो सर किरचॉफ लॉ लगाओ। किरचॉफ लॉ क्या कहते हैं? केवीएल लगाओ। केवीएल क्या कहते हैं? Net E is equals to summation of I R. इसका मतलब भैया ई प्लस अपना, प्लस अपना, यहाँ पर ई में से, ई में से क्या माइनस होगा अपना, ई के साथ प्लस करके ये बैक ई एम एफ प्लस कर दोगे आप, तो क्या हो जाएगा? आई आर यानी जीरो, क्योंकि आर जीरो है, तो ये इसको उधर भेज देंगे, तो ई क्या हो जाएगा? L D I by D T. ये भी बात समझ में आ रही है। इसका मतलब ई की जगह E naught sine omega t लगा देते हैं, ई की जगह E naught sine omega t लगा देते हैं, उसके साथ डी टी मल्टीप्लाई मार देते हैं, तो ये हो जाएगा आपका एल डी आई, एल और डिवाइड मार दो, E naught by L sine omega t into D T is going to be D I, is going to be D I. बात समझना, बात समझना। मेरे को लेकिन डी आई नहीं चाहिए, मेरे को तो करंट चाहिए। तो करंट के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस डी आई का इंटीग्रेशन लेना पड़ेगा, which is going to be I, जो कि आई होगा। इसका मतलब यहाँ से ई नॉट बाई एल तो आ जाएगा, इंटीग्रेशन होएगा भैया sine omega t, sine omega t into D T, integration होगा बेटा sine omega t into d t. जब, जब आपका डेफिनेट इंटीग्रल है तो कांस्टेंट नहीं आएगा, लेकिन जब इनडेफिनेट इंटीग्रल है तो कांस्टेंट तो आएगा। तो इसका मतलब यहाँ पर देखो, बड़ी सिंपल सी बात कुछ ऐसी है बच्चों कि यहाँ पर आपका ई नॉट बाई एल, देखो साइन ओमेगा टी के लिए मैंने क्या कहा था, माइनस कॉस ओमेगा टी, और डिवाइड होगा यहाँ पर ओमेगा से, तो ओमेगा बाहर निकाल लिया मैंने सीधा सीधा, माइनस भी बाहर निकाल रहा हूँ, प्लस यहाँ पर कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लगा देना। असल में अगर आप देखोगे साइनोसॉइडल है, मतलब आपका जो अप्लाइड ईएमएफ है यानी कि E naught sine omega t, वो साइनोसॉइडल है, तो हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि करंट भी साइनोसॉइडल होगा, और अगर करंट भी साइनोसॉइडल है तो average value of current over time period is zero. तो इसका मतलब, इसका मतलब कॉस ओमेगा टी का एवरेज वैल्यू भी जीरो हो जाएगा। इसका मतलब आपका सी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जब आपका सी जीरो हो गया तो आप ये कह सकते हो, आप यहाँ से ये कह सकते हो कि sir then I is going to be minus E naught by omega L, minus E naught by omega L cos omega t. बात समझ में आ गई, कॉस ओमेगा टी। सर मुझे करंट को भी साइनोसॉइडल फॉर्म में ही बनाना है, करंट को भी साइनोसॉइडल फॉर्म में ही बनाना है, तो इसको सामने लेके जाओ, I is going to be minus E naught by omega L. Sir cos omega t क्या होगा, कॉस थीटा बराबर sine ninety minus theta, so sine ninety minus theta, sine ninety minus theta, आ रही है बात समझ, sine ninety minus theta, minus अंदर भेजो। अच्छा थीटा की जगह क्या होगा यहाँ पर, ओमेगा टी, थीटा की जगह क्या होगा, ओमेगा टी, माइनस अंदर भेजो, आई क्या हो जाएगा, minus omega naught by omega L sine plus omega t minus pi by two, plus omega t minus pi by two, आ रही है बात समझ, plus omega t minus pi by two. This is your I, this is your I, बात समझना, दिस इज योर आई। इसका मतलब ये है बच्चों, इसका मतलब ये है कि सर अच्छा माइनस तो आपने अंदर भेज दिया ना, तो माइनस की जगह तो प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पर इधर देखो ये क्या है, ई नॉट बाई समथिंग है। अब ई नॉट बाई तो आर होता है ना, आई नॉट, तो इसका मतलब यहाँ पर यार आई नॉट की वैल्यू भी अपने को दिख रही है, आई नॉट की वैल्यू भी अपने को दिख रही है। क्या दिख रही है आई नॉट की वैल्यू अपने को, E naught by, E naught by आपका आई नॉट की वैल्यू जो अपने को दिख रही है, that is going to be E naught by, that is going to be E naught by, ठीक है ना, that is going to be E naught by omega L, ठीक है ना, E naught by omega L. अब यहाँ पर सर ये ओमेगा एल क्या है, तो आई नॉट होता है ई नॉट बाई आर, यहाँ पर आर नहीं है, यहाँ पर होगा एक्सएल, यहाँ पर होगा एक्सएल। एक्सएल क्या है सर, एक्सएल के बारे में मैं बताऊंगा पीछे, एक्स्ट्रा लार्ज नहीं, यहाँ पर का एक्सएल कुछ और है, ठीक है, समझना इस बात को, बस ये समझ लो अभी फिलहाल तो कि I is going to be I naught sine of omega t minus pi by two.
Sine of omega t minus, right है। ये माइनस पाई बाई टू कहने का मतलब ही सिर्फ इतना है कि भैया करंट जो है ना वो अपना ईएमएफ से 90 डिग्री फेज डिफरेंस पीछे है, यानी करंट जब ईएमएफ अपना मैक्सिमम वैल्यू होगा तो अपना वोल्टेज अपना, जब ईएमएफ अपना पॉजिटिव मैक्सिमम बनाएगा तो वोल्टेज अपना उस समय जीरो होगा, जब ईएमएफ जीरो होगा तो वो करंट अपना मैक्सिमम वैल्यू अचीव कर रहा होगा। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? हाँ सर। इस स्टेटमेंट को कैसे लिख सकता हूँ? इस स्टेटमेंट को कुछ इस प्रकार से लिख सकता हूँ कि sir current lags behind EMF और EMF leads current by voltage by phase difference pi by two, by phase difference pi by two बेटा, by phase difference pi by two. I hope this is very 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 clear to you all, right है जी? बात समझ में आ रही है? यस, बात समझ में आ गई सर। अगर ऐसी ही बात है तो थोड़ा सा आगे चलते हैं। अपना जो वो एक्सेल वाला कॉन्सेप्ट था, ये क्या है सर? रेजिस्टेंस तो नहीं बोल सकते, रेजिस्टेंस तो अपना रेजिस्टर का रेजिस्टेंस है। हम्म, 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 हम्म। तो इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलते हैं भैया इंडक्टिव रिएक्टेंस। है तो ये भी रेजिस्टेंस है, तो ये भी रेजिस्टेंस। अब यार रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है? ऑपोजिशन। तो इसको अलग नाम देने का पर्पस ये है कि जो खाली जो रेजिस्टर, क्योंकि वो भी एक, एक प्योर रेजिस्टर आपने पढ़ा, उससे कंफ्यूजन ना हो तो इसलिए इसको एक अलग नाम दिया। ये क्या है भैया? This is also opposition, opposition offered, offered to the flow of current. और कौन प्रोवाइड कर रहा है ये? कौन प्रोवाइड कर रहा है ये ऑपोजिशन? वही अपना इंडक्टर, वही अपना इंडक्टर। इंडक्टर क्या कर रहा है? करंट को ऑपोजिशन प्रोवाइड कर रहा है, दैट इज एक्सएल। इसका यूनिट क्या होएगा? यूनिट इसका ओम होएगा। क्लियर है? अपने को कोई दिक्कत नहीं, यूनिट तो इसका ओम ही होगा। बात तो सही है सर। जैसे भी ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है तो अब इसके बाद ना यार कुछ हमें आ, करना चाहिए। ये जो एक्सएल है ये किसके बराबर दिया था? एक्सएल किसके बराबर दिया था भैया? एक्सएल अपने को दिया था ओमेगा एल के बराबर। हाँ सर, ओमेगा, और ओमेगा टू पाई न्यू होता है, तो एक्सएल हो गया टू पाई न्यू एल। इसका मतलब XL is directly proportional to nu. इसका मतलब अगर आपको ग्राफ बनाना है तो एक्सएल और न्यू का ग्राफ बनाइए, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करिए, एक्सएल आपका न्यू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया, एक्सएल आपका न्यू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया। कभी कभार आपसे पूछेगा कि भैया फ्रीक्वेंसी बढ़ा देंगे, तो आपने कहा हाँ बढ़ा देंगे। फ्रीक्वेंसी बढ़ाते ही आपका एक्सएल भी बढ़ जाएगा। एक्सएल क्या है? रिएक्टेंस, यानी ऑपोजिशन बढ़ जाएगा, यानी करंट कम हो जाएगा। और अगर करंट कम हो जाएगा, इसके अक्रॉस अगर बल्ब लगा होगा तो बल्ब की ब्राइटनेस डाउन हो जाएगी, करंट कम हो गया। आ रही है बात समझ में? ऐसा क्वेश्चन आपसे कभी कभार पूछ लेता है। सर मुझे इसका फेजर डायग्राम एक बार समझा दो। पहले तो साइनोसॉइडल कर्व बना दूं ना आपके लिए तो वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। पहले तो ई आई का ओमेगा टी के साथ अगर मैं कर्व बना रहा हूँ तो आप कुछ इस प्रकार से कर्व बनाएंगे, कुछ इस प्रकार से आपको कर्व बनाना पड़ेगा।
ये तो अपना ईएमएफ ले रहा हूँ मैं, हमेशा ईएमएफ ही लेता हूँ यहाँ पर ऐसे करके, तो थोड़ा सा मेरे को बढ़िया लगता है, ठीक है ना। करंट इससे नीचे लेता हूँ क्योंकि करंट आपको बताया था आई नॉट बराबर ई नॉट बाई आर. तो ये आपका ईएमएफ हो गया, this is your E naught. यहाँ पर करंट क्या कर रहा है, पीछे चल रहा है 90 डिग्री से, तो भैया 90 डिग्री पीछे चल लो, ये लीजिए, ऐसे उठा लो और ऐसे उठा लो। कहने का मतलब है, कहने का मतलब ये है बच्चों, रुको ज़रा मैं आपको दोबारा से समझा के दूं। जब आपका, जब आपका, जब आपका वोल्टेज मैक्सिमम था तब आपका करंट ज़ीरो था, वोल्टेज जब मैक्सिमम था करंट ज़ीरो था, गॉट इट। अब इसके बाद अगर देखोगे जब आपका वोल्टेज ज़ीरो था तो करंट अपना मैक्सिमम वैल्यू अचीव कर रहा था, ये रहा मान लेते हैं आई मैक्सिमम, आई नॉट। फिर उसके बाद जब आपका, जब आपका, जब आपका वोल्टेज मैक्सिमम था तो करंट उस समय अपना ज़ीरो वैल्यू अचीव कर रहा था, यानी ये रहा, आ रही है बात समझ। और फिर जब अपना वोल्टेज आपका ज़ीरो था तो करंट अपना मैक्सिमम वैल्यू अचीव कर रहा था, ये वाली है ना बात से। अब ऐसे चलता रहेगा, ऐसे चलता रहेगा। What is this? This is your I वाला curve and this is your I naught, वो मैंने बताई दिया आपको। क्लियर है भैया? इज दिस क्लियर बच्चों? Is this clear? Yes sir. अब जैसे ही आपने ये पढ़ा तो इसका फेजर डायग्राम भी देख लो एक बारी। क्या बच्चों? फेजर डायग्राम। क्या? Phasor diagram. फेजर डायग्राम में क्या मतलब है? कहने का सिर्फ इतना मतलब है बच्चों, कहने का सिर्फ इतना तात्पर्य है कि ये आपका ई नॉट और ये आपका आई नॉट, क्योंकि ई नॉट तो ओमेगा टी एंगल बना रहा है, but I naught E naught से करीबन 90 डिग्री एंगल पीछे है, करीबन 90 डिग्री एंगल पीछे है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? Yes sir. Okay, this is your E and this is your I. ये है आपका फेजर डायग्राम। ये था आपका आप AC circuit containing only inductor. जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि सिर्फ इंडक्टर हो या रेजिस्टेंस हो, एक तीसरा कंपोनेंट भी आएगा अभी अपने पास, and that is AC circuit containing only capacitance. ये तीनों करने के बाद फिर एक दो सवाल, उसके बाद फिर अपना एल आर सी आर, फिर एक दो सवाल, फिर सीधा सीधा एल सी आर तक बढ़ेंगे। क्लियर है भैया? यहाँ तक समझ में आ गया? आगे चले? यस सर, चल सकते हैं। अब इसके जस्ट बाद बच्चों, अब इसके जस्ट बाद मैं आपको बताता हूँ AC circuit, AC circuit containing, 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 क्या बताओ भैया? एसी सर्किट कंटेनिंग, बताओ बताओ तो एसी सर्किट कंटेनिंग AC circuit containing capacitor. <laughs> भैया रात का समय हो गया भाऊ भैया थक गए हैं, ठीक है ना, थक गए हैं। AC circuit containing capacitor only, AC circuit जो है वो सिर्फ और सिर्फ कैपेसिटर को कंटेन कर रहा है, ठीक है भैया। कैपेसिटर लगा देते हैं, अगर ऐसी ही बात है, कैपेसिटर लगा दिया। सर जब आप इसको करंट दोगे, जब आप इसको करंट दोगे तो असल में बड़ी सिंपल सी बात है, ये तो E naught sine omega T है, ये तो E naught sine omega T. क्या होता है ना बेटा, एसी में पॉजिटिव हाफ साइकिल में ये चार्ज होता है, नेगेटिव हाफ साइकिल में ये डिस्चार्ज होता है। पॉजिटिव हाफ साइकिल में ये चार्ज होता है और नेगेटिव हाफ साइकिल में ये डिस्चार्ज होता है। So due to this continuous charging and discharging alternate current को ये सपोर्ट करता है, ऑल्टरनेट करंट यहाँ पर एग्जिस्ट करता है। किसी भी टाइम अगर आप देखोगे तो जो भी आपका अप्लाइड ईएमएफ होगा ना, वही आपका पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस कैपेसिटर होगा। यानी अगर आप देखोगे यहाँ पर, अगर मैं कहूँ at any instant, at any instant वहां पर आपका potential drop across the capacitor plates, potential drop across the capacitor plates is going to be equal applied EMF. किसके बराबर होगा? अप्लाइड ईएमएफ के बराबर। किसके बराबर होगा भैया? अप्लाइड ईएमएफ के बराबर होगा। आ रही है बात समझ? सर पोटेंशियल डिफरेंस क्या है? V, applied EMF E, यानी E naught sine omega T. V क्या होता है? क्यू बाई सी बराबर E naught sine omega T. तो सर, सर क्यू क्या हो गया? क्यू क्या हो गया यहां से? C E naught sine omega T. आपको पता है current is D Q by D T, yes sir, यानी D by D T of Q is C E naught sine omega T. आपको ये भी पता है कि सी ई नॉट तो बाहर आ जाएगा, साइन ओमेगा टी का डिफ्रेंसिएशन कॉस ओमेगा टी और फिर उसी के डिफ्रेंसिएशन से मल्टीप्लाई भी होता है, यानी ओमेगा चेन रूल से। तो करंट हुआ अपना omega C E naught cos omega T. और आपको बता दूं कि cos theta sine 90 minus theta तो होता ही होता है, लेकिन असल में, असल में बेटा साइन सेकेंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, तो इसलिए कॉस थीटा को आप साइन 90 प्लस थीटा भी बोल सकते हो, साइन 90 प्लस थीटा भी बोल सकते हो। आ रही है बात समझ में? आ रही है बात समझ में? Cos theta is sine 90 minus sine 90 plus theta. तो यहाँ पर आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो, आई बराबर omega C E naught sine 90 plus theta, sine 90 plus theta. बात समझ में आ गई? Omega C E naught sine 90 plus theta, ठीक है ना। यानी कि थीटा की जगह आप ओमेगा टी लिखोगे, थीटा की जगह आप ओमेगा टी लिखोगे। सर ये तो ठीक है, लेकिन आई तो I naught sine omega T something होता है ना, तो इसको आप ऐसा लिखोगे आई बराबर ई नॉट बटा, इसको आप वन बाई ओमेगा सी कर दो ताकि ओमेगा सी ऊपर से मल्टीप्लाई हो जाए, ये हो जाएगा साइन अपना omega T plus pi by two.
ये अपना हो जाएगा जैसे वहां पर एक्सएल वैसे यहाँ पर XC, sine omega t plus pi by two, sine omega t plus pi by two. मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? आपने कहा सर बिल्कुल सही है। इसका मतलब आई बराबर E naught by E naught by X C, E naught by X C sine omega t plus pi by two. तो आप, आपने, आपने बोला sir E naught by X C sine omega t plus pi by two, इसका मतलब current, current is leading EMF, यानी current leads EMF by phase angle pi by two, by phase angle pi by two, और वोल्टेज, और voltage lags behind phase angle pi by two. बात समझ में आ गई सर। यहां पर एक्सी क्या है? XC is the capacitive reactance, capacitive reactance, यानी कि एक्सी किसके बराबर था? एक्सी था वन बाई ओमेगा सी के बराबर, यानी one by two pi nu C. तो XC is inversely proportional to C. Capacitance बढ़ाओगे तो आपका रिएक्टेंस जो है ना, सॉरी सी बोल रहा हूं मैं, न्यू, कैपेसिटेंस बढ़ाओगे ना तो रिएक्टेंस जो है ना भैया वो आपका बढ़ेगा। क्या वो फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो रिएक्टेंस आपका कम होगा, फ्रीक्वेंसी कम करोगे तो रिएक्टेंस आपका बढ़ रहा होगा। सर इसका फेजर डायग्राम बनवा दो एक बारी। तो एक बारी ज़रा फेजर डायग्राम की बात कर लेते हैं। फेजर डायग्राम कुछ इस प्रकार से है बच्चों, कुछ इस प्रकार से आपका, ये आपका ई नॉट है, ये आपका आई नॉट है, ठीक है ना, ये आपका आई नॉट है। ये अगर देखोगे so this is your E, this is your I, this is your omega t, current इससे 90 डिग्री अहेड है, so this is your like ऐसे 90 डिग्री, ठीक है ना, ऐसे करके। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है। और इसका साइनोसॉइडल कर्व यही है कि करंट इससे आगे चल रहा है का मतलब ये है कि जब करंट अपनी मैक्सिमम वैल्यू पर था तो ये अपना मिनिमम वैल्यू पर था, मतलब ज़ीरो था, और करंट जब ज़ीरो हुआ तो ये मैक्सिमम हुआ होगा, ठीक है ना, ऐसे करके। फिर उसके बाद करंट जब मैक्सिमम हुआ तो ये उस समय ज़ीरो था, फिर ऐसा ही कहानी चलती गई बेटा, ऐसी कहानी चलती गई। आ रही है बात समझ में? क्लियर है भाई? ये आपका ई, ये आपका आई, आई नॉट, ई नॉट, वो समझ में आ जाना, ठीक है ना, वो समझ लेना आप लोग। कॉन्सेप्ट क्लियर है आपका, ये यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसके बाद हम इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस करते हैं। कुछ क्वेश्चंस के बाद भैया अपना, अपना, अ, दो वाला एल आर सी आर, फिर उसके बाद L C R. Got it guys, बात समझ में आ गई? सो यस बच्चे पार्टी, एक क्वेश्चन करते हैं फिर उसके बाद अपना आगे चलते हैं, right? Okay, basically this is a recorded video, तो इसलिए ठीक है बीच बीच में थोड़ा सा मतलब, पॉज लेकर ही मैं कर रहा हूँ। तो आप ध्यान से देखिए भैया, सवाल क्या है अपने पास। सवाल है बेटा, मान लेते हैं, मान लेते हैं A, a 200 milli henry, okay this is pure inductor, ठीक है ना। प्योर इंडक्टर का मतलब कि यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस नहीं है। And a 5 microfarad pure capacitor and a 5 microfarad pure capacitor are connected, are connected one by one, one by one across a sinusoidal AC, across a sinusoidal AC voltage source, ठीक है ना, जहां पर आपका V is going to be 70.7 sin 1000 T, 1000 T volt, ठीक है ना। Obtain the, obtain the expressions, obtain the expressions for the current in each case, in each case. आ रही है बात समझ? In each case. I hope this is clear. Obtain the expressions for the current in each case. क्या मतलब है? कभी जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए, देखो बड़ी सिंपल सी बात है, V क्या दे रखा है 70.7 sin 1000 t, ये दे रखा है। इसका मतलब ये क्या होता है V naught, तो V naught क्या हो गया 70.7 वोल्ट, और ये क्या है ओमेगा, तो ओमेगा क्या है 1000 पर सेकेंड। बात समझ में आ रही है? यही है ना ओमेगा टी, ठीक है सर। अगर ऐसी बात है तो अब सबसे पहले पहले क्या पूछेगा इंडक्टर के केस में पीक वैल्यू ऑफ करंट, यानी एक आपका इंडक्टर ले लो, एक आपका कैपेसिटर ले लो, एक आपका कैपेसिटर ले लो। इंडक्टर के केस में अगर आप ध्यान से देखोगे तो आई नॉट क्या होगा, V naught by X L, which is V naught by omega L. So this is going to be 70.7 by 70.7 by omega is 1000, okay. L दे रखा है क्या? हाँ बिल्कुल दे रखा है, 200 मिली हेनरी, यानी 200 into ten raise to the power minus three, and this is going to be ampere. अब अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ये कुछ आएगा समथिंग एम्पेयर, सॉल्व कर लेना भैया। तो आई इंस्टेंटेनियस क्या होएगा, आई नॉट साइन, ठीक है ना, आपको तो पता है कि इस केस में करंट अपना लैग करता है 90 degree minus pi by two. I naught की वैल्यू जो भी आपके पास आई हुई होगी, तो साइन ओमेगा टी मतलब thousand T minus pi by two, इतना एम्पेयर आ गया, है ना। ये था आपका इंडक्टर वाला सिनेरियो, ये था आपका इंडक्टर वाला केस। गॉट इट गाइस। अब बात कर लेते हैं कैपेसिटर की, अब बात कर लेते हैं कैपेसिटर की।
कैपेसिटर क्या बोलता है? अगर तो आप कैपेसिटर की बात करते हैं तो कैपेसिटर पता है क्या बोलता है कि sir I naught is V naught by X C, I naught is V naught by X C, ये भी सही है। यानी कि, यानी कि एक्स सी तो क्या वन अपॉन ओमेगा सी ऊपर भेज दो, ओमेगा सी अपना V naught, omega C V naught यानी थाउजेंड, और सी क्या है फाइव माइक्रोफैरेड, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, और वी नॉट कितना है सेवेंटी पॉइंट सेवन, इतना एम्पेयर आ गया। अब इसकी भी कुछ जो भी वैल्यू आएगी वो देख लेना। तो आई इंस्टेंटेनियस यहाँ पर बस करंट आगे आएगा, यानी I naught sine omega T plus pi by two, है ना। इस तरीके के क्वेश्चन कभी अगर आपसे पूछे तो आप कर लेना, घबराना मत भैया। ये तो हो गया आपका AC circuit containing capacitance only. आइए जरा सीरीज कॉम्बिनेशन वाले सर्किट्स पढ़ते हैं, पहले एल आर, फिर सी आर, फिर एक आध क्वेश्चन, उसके बाद L C R. So let's us take, let us take AC circuit with resistance and resistance and inductance in series. Resistance and inductance in series. Got it बच्चा पार्टी? बात समझ में आ रही है जी सर? तो इसका मतलब अपना, इसका मतलब अपना आर ले लेते हैं, ठीक है ना। मैं थोड़ा सा इधर हो जाता हूँ, बार बार इधर हो जाता हूँ, भूल जाता हूँ, ठीक है ना। एक सेकंड के लिए ज़रा सेटिंग कर लूँ मैं। ओके लेट्स स्टार्ट नाउ, ठीक है। देखो तो यार ये आपका रेजिस्टेंस है, ये आपका इंडक्टर है, हमने यहाँ पर एसी सोर्स लगा दिया। आपने कहा सर एसी सोर्स लगाया मतलब ई बराबर E naught sine omega T, ये भी बात सही है। आर है तो इतना भी पता है कि भैया वी आर जो होगा वो I R होगा, और वी एल जो होगा, क्योंकि ये एल है तो वो आई इंटू एक्स एल होगा। आर के केस में आई और वी आर का फेजर सेम है, कोई फेज डिफरेंस नहीं है। और इंडक्टर के केस में वी एल जो है ना, मतलब वोल्टेज अपना करंट से आगे चलता है 90 डिग्री पर। बात समझ में आ रही? अगर आप यहाँ से देखोगे ना तो मैं यहाँ पर आपको ना, मैं यहाँ पर आपको ना फेजर के थ्रू सिखा रहा हूँ। यहाँ पर फेजर डायग्राम बनाना है ना, तो आपने कहा सर वी आर फेज जो होएगा ना, that is going to be R I, that is going to be R I. बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? वी आर फेज क्या हो गया? आर आई। और अगर ऐसी ही बात है, अगर ऐसी ही बात है तो वी नॉट आर भी ले सकते हो इसका magnitude, which is I naught into R.
ये अपना फर्स्ट, ये सेकंड। साथ ही साथ में भैया, साथ ही साथ में भैया वी एल फेज जो है वो क्या होगा, वो होगा अपना आई फेज इंटू एक्स एल, साथ ही साथ में वी नॉट एल बराबर आई नॉट इंटू एक्स एल। ये थर्ड पार्ट और ये आपका फोर्थ। आई बात समझ, आई बात समझ। तो आप ये भी लिख सकते हो, आप ये भी लिख सकते हो कि सर अगर मैं फेजर डायग्राम बनाऊं तो उस केस में अगर ये मेरा आई फेजर है और ये मेरा वी आर फेजर है, दोनों सेम फेज में है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है ना। इधर आपका वी एल जो फेजर बनेगा यहाँ पर वो 90 डिग्री एंगल करेगा। तो फिर यहाँ से ना, यहाँ से ना ट्रायंगुलर लॉ, उस parallelogram law of vector addition लगा के ये इनका नेट ई एम एफ होगा, ये इनका क्या होगा, नेट ई एम एफ, हाँ है ना। तो आप ये भी तो कह सकते हो भैया ई एम एफ के साथ हम हमेशा एक्स एक्सिस के साथ ओमेगा टी एंगल लगाने की कोशिश करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा। अब ये देखो, अब ये दोनों के बीच में, अब ये दोनों के बीच में फाई एंगल है, अब ये दोनों के बीच में क्या है, फाई एंगल है। थोड़ा सा अलग पेन से देख लेते हैं, इसी से ये, ये कर लेते हैं, ये फाई है, तो ये वाला क्या होगा, ये वाला क्या होगा, ओमेगा टी माइनस फाई, ये वाला क्या होगा, ओमेगा टी माइनस फाई। तो आपने कहा सर ये भी बात सही है। ये ई एम एफ फेजर जो है ना, ये आपको क्या दिखा रहा है कि sir E M F phasor बराबर V L phasor plus V R phasor. और अगर इसका मैग्नीट्यूड देखना जाए तो आप ये नहीं लिख सकते कि ई बराबर under root of V naught L का square plus V naught R का होल स्क्वायर, लिख सकते हो ना, लिख सकते हो ना, हाँ सर। तो इसका मतलब ये ई नॉट ही हो गया, इसका मतलब ई नॉट बराबर बेटा under root of I naught square X L square plus I naught square R square. I naught square common लेके बाहर आई नॉट निकाल लो, ई नॉट बराबर I naught under root of X L square plus R square. I naught को डिवाइड मारो यहाँ से, तो ये हो जाएगा आपका E naught by I naught है क्या ये, equals to under root of X L square plus R square. एक बात बताओ, E naught E by I तो आर होता है। आप एक सिंपल सी बात बताओ, खाली रेजिस्टर में इंडक्ट आपने आर ले लिया, इंडक्टर में आपने रिएक्टेंस ले लिया, कैपेसिटेंस में आपने कैपेसिटिव रिएक्टेंस ले लिया, ये क्या है? जब कॉम्बिनेशन आएगा उस रेजिस्टेंस को बोलेंगे बेटा इंपिडेंस, उस रेजिस्टेंस को बोलेंगे क्या, इंपिडेंस। इंपिडेंस क्या है? इंपिडेंस भी एक प्रकार का रेजिस्टेंस ही है। समझ में आया कि नहीं आया? यानी एलआर सर्किट जो करंट के फ्लो को अपोज करता है, देखो लिख देता हूं यहां पर, लिख देता हूं यहां पर, एलआर सर्किट विच अपोज, यानी अपोज का ही एक हिसाब से सिनोनिम्स है इंपीड, इंपिडेंस, और इंपीड्स, और impedes the flow of AC through it, the flow of AC through it, the flow of AC through it, this is known as impedance. बात समझ में आ रही है? ये क्या है? Impedance. Got it guys? Yes sir, clear है सर, क्लियर है सर। ये हमारे पास इंपिडेंस हो गया। तो इसका मतलब Z से डिनोट करते हैं, इसको किसे डिनोट करते हैं? Z। Z क्या हो गया? Under root of XL square plus R square, under root of XL square plus R square. Z क्या होता है? Under root of XL square plus R square. कहानी क्लियर है? Yes sir. अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस वाले ट्रायंगल से आपका एक फाई एंगल आ रहा था और टेन फाई जो है वो परपेंडिकुलर यानी सामने वाला वी एल अपॉन साथ वाला वी आर. यहां से भी आप लिख लो कि सर टेन फाई बराबर वी एल बटा वी आर. वी एल क्या है? I XL by I R, I से आई काटो, एक्सएल बटा आर आ गया। अगर मैं यहां से एक ट्राइंगल बना लूँ ना, अगर मैं यहाँ से एक ट्रायंगल बना लूँ और ये फाई बना लेता हूँ तो ये अपना सामने एक्सएल हो गया, बेस में आर हो गया, ये अपना under root of XL square plus R square हो गया। This is Z. इसको बोलते हैं बेटा, इसको बोलते हैं इंपिडेंस ट्राइंगल। इसको क्या बोलते हैं बच्चों? Impedance triangle. I hope this is clear. इसको क्या बोलते हैं बेटा? Impedance triangle. Got it guys? यहां तक की कहानी क्लियर है? ये आपके पास हो गया अपना। अच्छा, यहां पर अगर आप अल्टीमेटली देख पा रहे थे ना तो ये आपका करंट नीचे ही था, तो I was going to be, I was going to be I naught sine omega t minus phi. L R circuit का मतलब भी क्या हो गया? इंडक्टिव सर्किट है। बस आप ये समझ लो कि प्योर नहीं है। प्योर होता तो करंट और वी के बीच में 90 डिग्री का फेज डिफरेंस होता। यहां पर कुछ रेजिस्टेंस है तो इसलिए करंट तभी भी पीछे चल रहा है, but some phase difference phi 90 degree नहीं है। आई बात समझ? आई बात समझ? तो ये कुछ इस तरीके से आपके पास कॉन्सेप्ट हो गया। इसके ऊपर एक छोटा सा क्वेश्चन करवा देता हूं, फिर अपना सी आर सर्किट पे बढ़ जाएंगे और उसके बाद अपना एल सी आर तो है ही है, सदाबहार टॉपिक। इसके ऊपर क्या क्वेश्चन कर सकते हैं? बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है ना, बेसिक क्वेश्चन मान के चल लेते। सपोज करते हैं आपको दे दिया उसने रेजिस्टेंस मान लो 300 ओम दे दिया और इंडक्टर दे दिया 1 हेनरी, ठीक है ना, और फ्रीक्वेंसी दे दिया 300 बाई 2 पाई हर्ट्ज। सर सब तो दे दिया, पूछेगा क्या? एक तो आपसे ये फेज डिफरेंस पूछ लेगा, ठीक है ना, तो फेज डिफरेंस ही मान लो पूछ लिया उसने आपसे, तो क्या करोगे आप इस केस में? बड़ी सिंपल सी बात है यार, टेन फाइव बराबर क्या होगा? एक्सएल बटा आर, हाँ है ना, एक्सएल क्या है? ओमेगा एल बटा आर, एक्सएल क्या है? ओमेगा एल बटा आर, ओमेगा माने टू पाई न्यू एल बटा are, two pi into nu कितना है? Three hundred by two pi, L कितना है? वन और आर कितना है? थ्री हंड्रेड। गया गया थ्री हंड्रेड से थ्री हंड्रेड कट गया। टेन फाइव कितना आया? वन। फेज डिफरेंस कितना आया? Forty five degree. ऐसे बेसिक सवाल पूछेगा वो आपसे, इतने ज्यादा कोई लेंदी क्वेश्चन नहीं पूछने वाला, ऐसे ही बेसिक सवाल पूछेगा वो आपसे। हाँ, कुछ कुछ और भी पूछ सकता है, लाइक मैं अभी आपको एक क्वेश्चन दे दूं, सपोज करो, सपोज करो मैं अभी आपको एक क्वेश्चन दे दूं, ठीक है ना, थोड़ा अच्छा सवाल भी दे सकता है, ऐसी बात नहीं है। मान लेते हैं उसने अपने को दिया कि सर, मान लेते हैं उसने अपने को क्वेश्चन दिया, थोड़ा अच्छा ले लेते हैं, मतलब ज़रूरी नहीं है कि बस नॉर्मली हमेशा बेसिक बेसिक क्वेश्चन उठाएं। मान लेते हैं उसने दिया कि sir a sixty ten watt, a sixty ten watt electric lamp, a sixty ten watt electric lamp is to be run on, is to be run on 100 volt 60 hertz mains, 100 volt 60 hertz mains. सबसे पहले आपको कैलकुलेट करना है, सबसे पहले पहले आपको कैलकुलेट करना है, calculate the inductance of the, calculate the inductance of the choke required. Choke का मतलब समझ रहे हो, एल आर, ठीक है ना। दूसरा, दूसरा पार्ट कहता है if a resistor is to be used in place of choke coil, in place of choke coil to achieve the same result, to achieve the same result, calculate its value, calculate its value. आई बात समझ में? Calculate its value. क्या बोल रहा है, साठ वॉट, साठ वॉट और अपना मतलब साठ वोल्ट दस वॉट इलेक्ट्रिक लैंप है, ये आपका अचीव हो रहा है, मतलब ये आपका सौ वोल्ट और सिक्सटी हर्ट्ज मेंस पे रन हो रहा है। मैंने कहा था जब कुछ नहीं दिया होगा तो वो आर एम एस होगा, कुछ नहीं दिया होगा तो वो आर एम एस होगा। आपको चोक का इंडक्टेंस रिक्वायर्ड है। सबसे पहले पहले आप देखो, जब कुछ नहीं दिया तो आर एम एस, यानी ई आर एम एस क्या है, सिक्सटी वोल्ट, और पावर कितना है, दस वॉट। आपको पता है रेजिस्टेंस कैसे निकलेगा, तो पहले तो आप देखो पावर क्या होता है, E R M S square by R, यानी ई आर एम एस क्या है, सिक्सटी इंटू सिक्सटी बटा आर कितना है, दस, सॉरी आर तो निकालना है, आर तो निकालना है, ये दस है, तो आर क्या हो जाएगा, सिक्सटी इंटू सिक्सटी बटा, बिकॉज दिस इज टेन, ये टेन है तो टेन से डिवाइड मारो, ये तो चला गया, ये कितना आ गया, थ्री सिक्सटी ओम रेजिस्टेंस आ गया आपका। अब आएगा करंट थ्रू द रोम, यानी आई आर एम एस क्या होएगा, वही अपना पी बटा ई आर एम एस, क्योंकि पी होता है E R M S into I R M S, P है टेन, ई आर एम एस कितना आ गया आपका सिक्सटी, यानी वन बटा सिक्स एम्पेयर, यानी वन बटा सिक्स एम्पेयर। आगे बात समझ में, आगे बात समझ में। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपने करंट और ये सब तो बेसिक निकाल ही लिया। सबसे पहले पहले आपसे वो क्या पूछ रहा है कि सर ये रन कर रहा है इस पे, यानी ई आर एम एस तो डैश मान लेते हैं हंड्रेड वोल्ट, और फ्रीक्वेंसी कितनी है सिक्सटी हर्ट्ज।
तो यहाँ पर आपका जो इंपिडेंस रिक्वायर्ड है वो क्या होएगा, E R M S by impedance जो चाहिए होगा वो क्या होएगा, E R M S dash by I R M S. ये तो रेटेड था, रन किस पे कर रहा है, हंड्रेड वोल्ट पे, यानी हंड्रेड बटा करंट इज वन बटा six ampere which is six hundred ohm. Impedance जो रिक्वायर्ड है, जो, जो रेजिस्टेंस आपका रिक्वायर्ड है वो। अब अगर आपको एक बात पता हो तो आपको ये पता है कि Z बराबर टू एक्सएल का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर होता है। तो Z स्क्वायर में से अगर आर स्क्वायर माइनस करो और उसका रूट ले लो तो वो एक्सएल आ जाएगा, है ना। इसका मतलब एक्सएल सीधा सीधा हो जाएगा बेटा सिक्स हंड्रेड का स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर मतलब तीन सौ साठ का स्क्वायर। बात समझ में आ रही है? तो इसका मतलब आप सीधा सीधा इसको लिख सकते हो छः छः छत्तीस, एक दो तीन चार माइनस थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स कितना होगा, छः छः छत्तीस, छः तीन अट्ठारह। एक काम करो ना यार, एक काम करो, कॉमन ले लो कुछ कुछ। कैसे कॉमन ले लूँ, सिक्सटी कॉमन ले लूँ, सिक्सटी का स्क्वायर अगर, अगर मैं ये इसको लिख दूँ, इसको लिख सकता हूँ sixty into sixty into hundred, है ना। नहीं, ये क्या होगा यहाँ पर सिक्सटी का स्क्वायर कॉमन लेना पड़ेगा, तब जाके अंदर बचेगा अपना टेन का स्क्वायर, है ना। क्योंकि देखो thirty six hundred into hundred thirty six thousand हो जाएगा। माइनस यहाँ से क्या कॉमन लूँगा, यहाँ से क्या कॉमन लूँगा, तो अपना सिक्सटी कॉमन लिया, सिक्सटी का स्क्वायर, और यहाँ पर हो जाएगा आपका सिक्स का स्क्वायर, है ना, सिक्स का स्क्वायर। रूट करो, सिक्सटी का स्क्वायर बाहर निकाल कर अपना सिक्सटी आ जाएगा बाहर, और अंडर रूट में हंड्रेड माइनस थर्टी सिक्स, तो ये कुछ ऐसा आने वाला है, सिक्सटी इंटू रूट में सिक्सटी फोर, वो एट आ जाएगा। तो सिक्सटी इंटू एट यानी आप सीधा सीधा कह दो यार आपका आठ छः अड़तालीस, चार सौ अस्सी वोल्ट, चार सौ अस्सी ओम, चार सौ अस्सी ओम। एक्सएल कितना आ गया, फोर एटी ओम। पूछा क्या था उसने आपसे, calculate the inductance of the required. If resistor is used to be in, in place of choke coil, achieve the same result, calculate its value. अगर रेजिस्टर यूज हुआ है तो क्या होगा, तो उस केस में आप सबसे पहले पहले देखो आपने एक्सएल निकाल लिया, अब एक बारी आप एल निकाल लो, एल क्या होगा, एक्सएल बटा टू पाई न्यू। जब आप एल निकाल लोगे तो रेजिस्टेंस की वैल्यू पता है क्या रिक्वायर्ड रहेगी, अपना, अपना चोक कॉइल के तो अपना सिक्स हंड्रेड तो इम्पीडेंस था, उसमें से अपना आपका कितना रेजिस्टेंस था थ्री सिक्सटी, तो इतनी रेजिस्टेंस की रिक्वायर्ड रहेगी आपको। चोक की जगह इतना रेजिस्टेंस आपको और चाहिए होगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? आपने यहाँ से एल तो निकाल लिया, आपको एक्सएल तो निकाल लिया, आपने एल चाहिए था तो एल भी आपने निकाल लिया। अब वो कहता है कि रेजिस्टेंस अगर लगा दिया जाए तो भैया तीन सौ साठ ऑलरेडी है, छः सौ आपको चाहिए तो दो सौ चालीस ओम रेजिस्टेंस और चाहिए आपको, है ना। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? सो दिस इज बेसिकली आपका क्वेश्चन। कभी मतलब अगर ऐसा एडवांस क्वेश्चन भी पूछे तो आप घबराइएगा नहीं। इसके जस्ट बाद हम क्या कर रहे होंगे, इसके जस्ट बाद हम कर रहे होंगे सी आर सर्किट, यानी AC circuit, AC circuit containing capacitance and resistance. So AC circuit With with resistance and with resistance and capacitor in series, with resistance and capacitor in series. Got it guys? With resistance and capacitance in series. इसका मतलब भैया रेजिस्टेंस भी ले लो, कैपेसिटेंस भी ले लो, सीरीज में ले लो, या से एसी सोर्स। आर हो गया, सी हो गया, एसी सोर्स भी आ गया। आई बात समझ? आर हो गया, सी हो गया, एसी सोर्स भी आ गया। थोड़ा पानी पी ले, ठीक है ना। अब देखो आपने कहा सर आर हो गया, सी हो गया, ऐसा करके, तो यहां से अगर आप देखोगे ना, यहां से अगर आप देखते हो तो आपके पास क्या बचता है, ये अपना आई, ये अपना वी आर, ये अपना वी सी है, तो आई आपका आगे है, या यू कहो या यू कहो, चलो ठीक है ऐसे ले लो ना, ये वी सी है तो ये आई है, या आई इधर लेते तो वी सी को नीचे ले लेते, या आई अगर इधर लेते तो वी सी को नीचे ले लेते, ऐसे ही कर लो यार। आई हो आप सीधा ले रहे हो ना, तो आप ऐसा ही ले लो, ये आई हो गया तो वी सी आपका नीचे हो जाएगा, वी सी आपका 90 डिग्री नीचे हो जाएगा। This is your E naught sine omega t, this is your E naught sine omega t. Clear है भैया? अगर इसका इंपिडेंस बना, अगर इसका फेजर डायग्राम बनाओगे तो आप कैसे बनाओगे, कुछ इस प्रकार से बनेगा आपका इसका फेजर डायग्राम। ये आपका सपोज करते हैं ये आपका करंट है और ये आपका रेजिस्टेंस है, मतलब वी आर है, ये आपका वी आर है, ये आपका वी सी हो जाएगा 90 डिग्री, और ये आप देख लीजिए this is your E M F, this is your E M F, ठीक है ना बेटा। ये हमेशा ओमेगा टी बनाता है, करंट इससे आगे फाई, तो इसका मतलब ये कैपेसिटिव सर्किट है, क्योंकि I is going to be यहाँ पर I naught sine omega t plus phi, ये आपका यहाँ पर आई आ रहा है, ये आपका यहाँ पर आई आ रहा है। फेज डिफरेंस अपन लोग ने बना दिया भैया। वी आर जो होगा that is going to be I into R, यानी वी नॉट आर जो होगा that is going to be I naught into R. साथ ही साथ में वी एल जो होगा that is going to be I into X L and V naught L is going to be I naught into X L, I naught into X, even X C हो जाएगा ना, सी है यहाँ पर, बस एल की जगह सी हो जाएगा। फिर वही बात हो गई, ये किसके बराबर आएगा अपना V C plus V R, यानी E naught is going to be under root of V C square plus V R square, या यूँ कहिए I naught X C square plus I naught square R square. I naught बाहर निकालो, रूट में आपका X C square plus R square, this is your E naught. E naught को आई नॉट से डिवाइड मारो तो ये आएगा रूट में आपका X C square plus R square, X C square plus R square. Clear है भैया? अब ये तो क्या ही है रेजिस्टेंस, वही इंपिडेंस जेड, जेड बराबर under root of X C square plus R square, हाँ या ना? यहाँ से ले लो ई वन, टेन फाइव क्या हो जाएगा, सामने वाला वी सी, बेस वाला वी आर, यानी आई नॉट आपका एक्स सी बटा I naught R, I naught से आई नॉट कटा तो टेन फाइव आपका हो गया, टेन फाइव आपका हो गया एक्स सी बटा आर। यहाँ से एक काम करो, एक इंपिडेंस ट्रायंगल बना लो, एक इंपिडेंस ट्रायंगल बना लो, दिस इज योर फाइव, सामने वाला एक्स सी, नीचे वाला आर, ये हो गया एक्स सी का स्क्वायर प्लस आर का square, this is your impedance triangle. आ रही है बात समझ? ये क्या हो जाएगा आपका इंपिडेंस ट्रायंगल हो जाएगा। सर ये भी बात सही है। अगर ऐसी ही बात है तो अपना एक छोटा सा क्वेश्चन लगा देते हैं शायद। हाँ, करंट तो आपको पता चल ही गया ना, this is going to be I naught sine omega t plus phi. Current का तो पता चल गया ना, I naught sine omega t plus phi. तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एक छोटा सा क्वेश्चन इस पर दे ही देते हैं आप लोगों को, क्या कहते हो आप लोग? हाँ है ना, दे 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 क्वेश्चन, बेसिक दे देते हैं और पता कर लेते हैं कि क्या कैसे है, है ना। बेसिक क्वेश्चन दे देते हैं कुछ इस प्रकार का बच्चों, कुछ इस प्रकार का। वो हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि सर, वो हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि sir a series circuit, a series circuit contains a resistor of 20 ohm, a capacitor and an ammeter and an ammeter of negligible resistance. It is connected to a source of 220 volt, ठीक है ना, 50 hertz. If the if the reading of the ammeter is 25 ampere, calculate the Calculate the reactance of the capacitor, calculate the reactance of the capacitor. एक सीरीज सर्किट है, रेजिस्टर है 20 ओम का, कैपेसिटर है और एमीटर है नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस का। इसको आपने इतने सोर्स के साथ कनेक्ट कर दिया, रीडिंग एमीटर दे दिया, अब आपको रिएक्टेंस चाहिए, कहने का मतलब आपको एक्सी चाहिए। सबसे पहले पहले जब भी ऐसा क्वेश्चन करते हैं ना तो भैया गिवन लिख लिया करो, जब भी क्वेश्चन करते हो गिवन लिख लिया करो। जैसे रेजिस्टेंस उसने दिया 20 ओम, ई आर एम एस कितना है 220 वोल्ट, फ्रीक्वेंसी कितनी है 50 हर्ट्स, ठीक है ना, और आई आर एम एस कितना है 2.5 एम्पेयर। ये सब गिवन है आपको, ठीक है ना। आई आर एम एस कितना है ये 2.5 ले लेना, ठीक है ना। आई आर एम एस कितना है 2.5 एम्पेयर। तो अब आप ध्यान से देखिए, सबसे पहले पहले जेड क्या आएगा, E R M S by I R M S, क्योंकि ये बराबर I R होता है, यानी 220 बाई 2.5, यानी ये कितना हो जाएगा अपना पाँच पाँच पच्चीस, पाँच चार बीस, पाँच चार बीस इतना, पाँच अटे अट, पाँच चार, पाँच अटे चालीस, पाँच अटे चालीस, एटी एट ओम। जेड लेकिन अपना under root of R square plus X C square होता है, तो एक्स सी तो सीधा सीधा हो जाएगा under root of Z square minus R square, जैसे पिछले वाले में था। सेम क्वेश्चन है, कुछ गड़बड़ तो है ही नहीं। रूट में 88 का स्क्वायर माइनस आर कितना है 20 का स्क्वायर, है ना। तो यहाँ से भी आप कुछ कॉमन ले सकते हैं, जैसे 4 का स्क्वायर कॉमन लेकर तो चार दूने आठ, चार दूने आठ का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर कॉमन लेकर फाइव का स्क्वायर, इसमें रूट कर लो, 4 का स्क्वायर बाहर आ जाएगा 4, रूट में आपका बाईस इंटू बाईस माइनस पच्चीस, पाँच पाँच पच्चीस, है ना। तो ये हो जाएगा 4, रूट में अपना बाईस इंटू बाईस कितना होता है, दो दूने चार, दो दूने चार, दो दूने चार, दो दूने चार, चार आठ चार, four eighty four minus twenty five, four eighty four minus twenty five, so this is going to be आपका परफेक्ट स्क्वायर तो नहीं बैठ रहा है, परफेक्ट स्क्वायर नहीं बैठ रहा तो एक काम करो, फिर सॉल्व करने का तरीका बता रहा हूँ, वही कर लो आप जैसे मैं बताऊँगा। Eighty eight plus twenty into eighty eight minus twenty, ताकि थोड़ा आसान भी हो जाए, यानी रूट में 108 इंटू अपना 68, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व कर लेना, जो भी आएगा something ohm is the correct answer. भैया यही चाहिए था उसको, एक्सी मांग रहा था ना, एक्सी मांग रहा था ना आपसे, आपने कर लिया XC, got it. So finally we are done भाई, डेढ़ घंटा भी हो गया, ठीक है ना, डेढ़ घंटा भी हो गया, और हम लोगों ने जो है अपना, अ, सी आर सर्किट भी कंप्लीट कर लिया। अब चलते हैं अपना एल सी आर सर्किट की तरफ। किस सर्किट की तरफ? एल सी आर सर्किट की तरफ। So we can say that, we can say that AC circuit containing resistance, inductor and capacitance in series, or simply series LCR circuit, or simply series LCR circuit, or simply series LCR circuit. बात समझ में आ रही? बात समझ में आ रही? आप बात समझो एक चीज को और।
अब वो जब भी सीरीज एलसीआर सर्किट देगा ना बेटा आपको, तो ऐसा दे दिया, ऐसा दे दिया, कुछ इस प्रकार दे रहा है वो आपको, यानी this is like E naught sine omega T R L C, ठीक है ना। सेम कॉन्सेप्ट है, आई है और अपना वी आर है, अपना वी एल है, आई है, और अपना यहाँ पर भी वही हो गया। क्या चीज़, क्या कह सकते हो आप लोग, आई है, अपना वी सी नीचे ले आओ 90 डिग्री, हाँ है ना, ऐसा हो सकता ना। अब यहाँ से आप फेजर डायग्राम बना लो, कैसे बनाओगे? पहले केस में फॉर एन एग्जाम्पल देखो, अलग अलग केसेस आएंगे। इस केस में फॉर एन एग्जाम्पल हम वी एल को वी सी से ज़्यादा बड़ा मान रहे हैं, तो क्या करोगे आप, ये आपका आई फेजर, ये आपका वी आर फेजर, ये आपका वी सी फेजर थोड़ा छोटा है, 90 डिग्री है बट, और वी एल फेजर जो इसके साथ 180 डिग्री एंगल बना रहा है, किसके साथ, वी सी के साथ, बट वी, वी आर के साथ 90 डिग्री। इसमें से इतना तो काट दिया, इतना इतना रह गया, ये वाला हिस्सा, चलो थोड़ा और बड़ा कर दो, ये वाला जो हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, दिस हिस्सा is known as V L minus V C, this हिस्सा is known as V L minus V C. बात समझ में आ रही है? इस हिस्से को क्या बोलते हैं, V L minus V C. तो आप देखो parallelogram law of vector addition बनाओ, ठीक है ना, ये हो जाएगा अपना ई एम एफ ई, ये हो जाएगा अपना ई एम एफ ई। अगर आप ध्यान से देखोगे, this is going to be omega T, this is going to be phi, इसका मतलब करंट अपना अभी भी ई एम एफ से पीछे है। अगर अभी भी करंट की फाइनल वैल्यू देखोगे, that is going to be I naught sine omega T minus phi, that is going to be I naught sine omega T minus phi. आ रही है बात समझ, आ रही है बात समझ? सर बात तो सही है। अगर ऐसी बात है, अगर ऐसी बात है तो ये अभी भी आपका इंडक्टिव सर्किट बिहेव कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर इंडक्टर डोमिनेट कर रहा है, यहाँ पर वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर डोमिनेट कर रहा है। फिर वैसे ही कर लो आप, कैसे, सीधा सीधा कर लो यार, अभी अब ज़्यादा नहीं बात करेंगे। ई बराबर, ई बराबर V L minus V C plus V R, V R phasor, या फिर सीधा मैग्नीट्यूड की बात कर लो। मैग्नीट्यूड की बात कैसे करेंगे देख लेते हैं। ई नॉट बराबर अंडर रूट में we not are का square plus V naught L minus V naught C का होल स्क्वायर। वैसे वी सी भी बड़ा होगा ना तो भी नेगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव आया तो मैग्नीट्यूड में तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। और साथ ही इससे पहले एक बार ज़रा टेन फाइव की वैल्यू निकाल ले। टेन फाइव क्या होगा, V L minus V C बटा वी आर, अपना आई कॉमन आ जाएगा तो इसको लिख सकते हो X L minus X C by R, ठीक है ना। और यहाँ से इंपिडेंस ट्रायंगल भी बना सकते हो आप। फाइव क्या है, X L minus X C, नीचे आर, इधर Z which is under root of X L minus X C का whole square plus R square. आ रही है बात समझ, प्लस आर स्क्वायर। ये आपका impedance triangle, this is your इंपिडेंस ट्रायंगल। सीधा सीधा पहले ही जेड निकालने से पहले ही निकाल दिया आपके लिए। कैसे? ई नॉट बराबर आई नॉट बाहर आ जाएगा, रूट में आएगा आर स्क्वायर प्लस अपना एक्सएल माइनस एक्सी का होल स्क्वायर। तो अब ई नॉट बटा I naught which is basically Z which is basically R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, है ना। ये इंपिडेंस ट्रायंगल भी हो गया। सर एक्सएल एक्सी से बड़ा है या एक्सी एक्सएल से बड़ा वाली बात समझ में आती है। What if XL is equals to XC, what if XL is equals to XC sir? Sir what if XL is equals to XC, मतलब उस केस में क्या होगा जब एक्सएल एक्सी के बराबर होगा तो कुछ उसमें नहीं करना है। अगर एक्सएल एक्सी के बराबर है ना बच्चों, अगर तो आपका एक्सएल एक्सी के बराबर है, अगर तो आपका एक्सएल एक्सी के बराबर है, तो इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि सर जेड जो हो जाएगा वो under root of R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर जो होता खत्म हो गया। इसका मतलब जेड हो जाएगा अंडर रूट आर स्क्वायर, मानी जेड हो जाएगा आर। इसको कहते हैं मिनिमम इंपिडेंस। और जब रेजिस्टेंस मिनिमम होता है तो current is maximum, then current is going to be maximum. और जब करंट मैक्सिमम है तो इस केस को, इस सिनेरियो को बोलते हैं रेजोनेंस कंडीशन, रेजोनेंस कंडीशन। अब भैया बड़ी सिंपल सी बात है यार, ईएमएफ आप कुछ फ्रीक्वेंसी दोगे तो अपना, मतलब कुछ वोल्टेज दोगे तो फ्रीक्वेंसी पे भी डिपेंड करेगा, सारी फ्रीक्वेंसी की कहानी है। तो अगर रेजोनेंस कंडीशन है, रेजोनेंस कंडीशन मतलब क्या, मतलब वो फ्रीक्वेंसी जिस पर आपका करंट मैक्सिमम होगा, तो वो फ्रीक्वेंसी क्या है? तो आपने कहा सर एक्सएल बराबर एक्सी हुआ, एक्सएल एक्सी हुआ मानी, मानी ओमेगा एल बराबर वन बटा ओमेगा सी हो गया, ओमेगा स्क्वायर बराबर वन बाई एल सी हो गया, तो ओमेगा बराबर one by root L C हो गया, तो ओमेगा बराबर वन बटा रूट एल सी हो गया बेटा, ओमेगा बराबर वन बटा रूट एल सी हो गया। सर बात तो ये भी सही है, ओमेगा माने टू पाई न्यू बराबर one by root L C है, तो इसका मतलब nu is going to be one by two pi, nu is going to be one by two pi root L C. आई बात समझ, आई बात समझ। This is known as resonating frequency, चाहिए चाहे वो ओमेगा आर, ठीक है ना, रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी। तो क्यों ना नीचे आप आर लिख दो इसके, चाहिए भी लिख दो। बात समझ में आ रही है? Resonating frequency, this is the, the आपका resonance condition, this is the आपका रेजोनेंस कंडीशन। लेकिन रेजोनेंस कंडीशन में खाली ये सब चीज़ें नहीं है, रेजोनेंस कंडीशन में खाली ये सब चीज़ नहीं है। अगर मैं आपको रेजोनेंस कंडीशन समझाना चाहूँगा तो यहाँ पर मुझे आपको इस रेजोनेंस की शार्पनेस यानी पीक यानी क्वालिटी फैक्टर भी समझना पड़ेगा। आइए समझते हैं शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस, आइए समझते हैं शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस।
शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस बेटा, रेजोनेंस की sharpness, sharpness of resonance. Sir sharpness of resonance क्या है? कहने का सिर्फ इतना मतलब है बच्चों, अगर आप आई नॉट मतलब अगर आपने सपोज करो, अगर आपने सपोज करो, ये इसका एप्लीकेशन क्या होता है एलसीआर का, जैसे रेडियो ट्यूनर नहीं होते, रेडियो आजकल तो ऑटोमेटिक हो गया, पुराने ज़माने में ऐसा टो मतलब उसका नॉब होता था, आप उस नॉब को घुमाते थे। तो जब उस नॉब को घुमाते हैं तो पहले तो आवाज़ सही क्लियर नहीं होती है, एक जगह एक टाइम ऐसा आता है कि जब उसकी आवाज़ आपको बहुत अच्छे से बहुत क्लियर सुनाई देती है। दैट इज यानी वो एलसीआर क्या करता है, वो उस फ्रीक्वेंसी को पकड़ेगा जिस पर उसको मैक्सिमम करंट दे रहे हो आप। ये एलसीआर का खासियत है बच्चों। तो यहाँ पर हम उस शार्पनेस की कहानी पढ़ते हैं, ठीक है ना। असल में अगर आप देखोगे, आपने कहा सर ओमेगा आर जो है that is one by root L C which is independent of resistance, this is independent of resistance. यहाँ पर सर्किट की क्या रेजिस्टेंस है, आपने को कोई लेना देना नहीं है उससे, इंडिपेंडेंट ऑफ रेजिस्टेंस, आपने को सर्किट की रेजिस्टेंस से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हाँ, यहाँ पर अगर आप देखोगे जो मतलब शार्पनेस का मतलब यह क्वालिटी, कहने का मतलब मैं आपको समझाता हूँ। सपोज करो यार फोन पे बात कर रहे हैं, फोन पे बात कर रहे हैं, पापा से बात कर रहे हैं, पापा के सामने बड़े शरीफ होते हैं हम लोग, ठीक है। अब मान लो साथ में कोई दूसरा मतलब निब्बा निब्बी बात कर रहे हैं, अब वो बात कर रहे हैं फोन पे, उधर से उस निब्बी की बात जो है ना वो आपके फोन पे सुनाई देते हैं, हेलो बाबू ने थाना थाया क्या, समझ रहे हो। मतलब कहने का मतलब भैया इतना बोलते ही, इतना बोलते ही आप ये समझ लो कि भैया आपके पिताश्री का जो गुस्से का भार है वो आपके ऊपर सीधा सीधा आ गया। तो आप कहते हैं यार बड़ा मतलब क्या ये क्वालिटी है फ़ोन की, बड़ी ख़राब क्वालिटी है फ़ोन की। समझ में आ रही है बात, बड़ी ख़राब क्वालिटी है फ़ोन की, फ़ोन को दीवार पे मार दिया। This is the quality, sharpness of resonance. अब देखते हैं इसकी डिपेंडेंसी किस पे है किस पे नहीं है। So sharpness of resonance, right. अगर आप देखोगे, सपोज करते हैं अपने पास यहाँ पर एक कर्व है, ठीक है। uh, तो मैं मतलब वही क्वालिटी बता रहा था कि फ़ोन अपन लोग मतलब क्या होगा कि जब uh, जो फ़ोन वाली कहानी होगी तो वो फ़ोन हम फेंक देंगे, तो यानी उसकी क्वालिटी ख़राब है। उस फ़ोन की क्वालिटी या जो यहाँ पर हम क्वालिटी फैक्टर की बात कर रहे हैं उसके लिए अगर अपने को देखना होगा तो एक ही चीज़ हो सकती है कि आप लोग जो है ना उसके करंट को मैक्सिमम कर दो। करंट मैक्सिमम मतलब पावर मैक्सिमम। अब यहाँ पर ये ना पीक की बात हो रही है, अब जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा ना उतना ही फ्लैट पीक होगा, मॉडरेट होगा तो अपना मॉडरेट, और जितना कम रेजिस्टेंस होगा उतना ही शार्प पीक होगा। ये मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट जो यहाँ पर, ये किसका कर्व है, आई नॉट और ओमेगा का। मैक्सिमम वैल्यू जो अचीव कर रहा है ना वो अपना ओमेगा आर पे अचीव कर रहा है। जितना ज़्यादा आप देखोगे तो ये आपका ओमेगा आर है, गॉट इट, ये आपका ओमेगा आर है। ज़रा ध्यान से देखो, ये आपका ओमेगा है। अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पर दो और ऐसी वैल्यूज़ है बच्चों, इसमें तो ना पावर मैक्सिमम है इस जगह पर, दो और ऐसे हमने पॉइंट लिए। अगर हम ऐसा देखा जाए, अगर हम ऐसे देखें कि यार, अ, कौन कौन सी फ्रीक्वेंसीज का रेंज अपने को सुनाई देगा, तो सर्किट में पावर हाफ कम से कम होनी चाहिए, हाफ से कम होगा तो नहीं सुनाई देगा, ठीक है ना, पावर हाफ कम से कम होना चाहिए। और जिस पॉइंट पर हाफ पावर होता है उसका जो करंट होता है that is I naught by root two, उसको क्या बोलते हैं, I naught by root two. Got it guys, I naught by root two हो गया। तो अब आप कॉन्सेप्ट को समझो बेटा, अब आप कॉन्सेप्ट को समझो कि यहाँ पर आपने कहा सर, यहाँ पर आपने कहा सर ये अपना ऐसा करके, ये आप ध्यान से देखना, ये आपका ओमेगा आर हो गया, ये आपका ओमेगा वन हो गया और ये आपका ओमेगा टू हो गया। यहाँ पर आपका करंट जो है that is I naught by root two, यहाँ पर आपका जो करंट है दैट इज आई नॉट। बात समझ में आ रही है? I hope this is clear. यहाँ पर ये जो है ना, ये, ये जो, जो चीज़ हम देख रहे हैं ना, okay, this is what, this is delta omega, this is again delta omega, इसको बोलते हैं टू डेल्टा ओमेगा। ये two delta omega is known as bandwidth, ये two delta omega is known as bandwidth बच्चा पार्टी, इसको क्या बोलते हैं, bandwidth. I hope this is clear. इसको बैंडविड्थ बोलते हैं। आप ध्यान से देखो, आप ध्यान से देखो, क्वालिटी फैक्टर क्या है, it is the ratio of the resonant frequency to the this, ये ओमेगा टू और ये ओमेगा वन, उल्टा लिख दिया, omega two minus omega one, और you can say omega R by two delta omega. अगर किसी ने आपसे पूछा कि सर ये क्यू फैक्टर ये जो आया इसके लिए अभी एक एक्सप्रेशन बताओ, और एक एक्सप्रेशन के बाद अभी दो तीन चीज़ें और अपने पास सामने आएगी, रुको मैं बताता हूँ, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना आप लोग, ठीक है ना। अगर मैं बताऊं so expression for quality factor, expression for quality factor, expression for quality factor, सबसे पहले पहले आप देखो यार इंपीडेंस क्या है उस जगह पर अपना, अगर current I naught by root two है तो रेजिस्टेंस क्या होगी, R root two, got it. तो इसका मतलब भैया ये जो इंपीडेंस होगा उस पॉइंट पर ओमेगा एल माइनस वन बटा ओमेगा एल सी का square, this going to be two root two R. Square करो दोनों साइड्स को, इधर का रूट कट जाएगा, इधर का रूट कट जाएगा और ये हो जाएगा आपका टू आर स्क्वायर, माइनस करो उधर को, तो ओमेगा एल माइनस वन बटा omega C is going to be आपका R square, और you can say omega L minus one बटा ओमेगा सी इज बच्चा पार्टी अपना प्लस माइनस आर, क्योंकि आपने रूट हटा दिया, प्लस आर का स्क्वायर भी अपना, अ, आर स्क्वायर ही होगा और माइनस आर का स्क्वायर भी अपना आर स्क्वायर ही होगा। सो यू कैन से बच्चों, अब ओमेगा वन छोटा है और ओमेगा टू बड़ा है, मतलब अगर आप देखोगे omega R is going to be omega one plus delta omega and omega two is going to be omega R, omega R plus delta omega, right बच्चा पार्टी। यानी कि ओमेगा वन इज, यानी कि omega one is omega R minus delta omega and omega two is omega R plus delta omega. Omega two is like plus वाला साइड ना। तो अगर इधर से ही लेना हुआ तो हम कैसे ले पाएंगे, तो आप ले लो भैया omega one L minus one by omega one C is minus R and omega two L minus one by omega two C is plus R. मैं यही कहूँगा आप लोगों से, दोनों को यार ऐड कर दो, एक बार ऐड कर दो, एक बार सब्ट्रैक्ट कर दो। Like what, like add first and second, so omega one L minus one by omega one C plus omega two L minus one by omega two C is going to be minus R plus R zero, minus R plus R zero. अब यहाँ से एक और चीज़ समझो, omega one plus omega two, L sides common लिया, माइनस वन बाई, सी कॉमन लेकर इधर आ जाएगा one by omega one plus one by omega two and this is going to be zero. आप देखो omega one plus omega two यहाँ ब्रैकेट में एल हो गया, माइनस वन बाई सी, इधर से आपका omega one plus omega two over omega one omega two and this is going to be zero and this is going to be zero. बात समझ में आ रही है बच्चों आपको? बात समझ में आ रही है? यस सर। अच्छा, यहाँ से अगर आप और देखते हो तो आपको क्या पता चलता है, omega one plus omega two common लेने के बाद, ठीक है ना, यहाँ से, okay L this is going to be omega one plus omega two, उस साइड ले जाओ, सी ओमेगा वन ओमेगा टू, ये कट जाएगा। यहाँ से पता चलेगा बच्चों, यहाँ से पता चलेगा that L is equals to one by C omega one omega two. एक एक्सप्रेशन और आ गया, एक एक्सप्रेशन और आ गया। अब मैं कहूँगा यार ऐड फर्स्ट एंड सेकंड के बजाय सब्ट्रैक्ट करो। अब मैं कहूँगा सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम टू, यानी छोटे वाले को बड़े वाले से सब्ट्रैक्ट करो। कैसे? Omega two L minus one by omega two C minus omega one L minus minus plus one by omega one C is equals to अपना आर माइनस ऑफ माइनस, तो यानी कि ये हो जाएगा R minus of minus R. और यू कैन से, और यू कैन से ओमेगा टू है, इवन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो omega two minus omega one bracket में आपका, ब्रैकेट में आपका एल आ गया, माइनस वन बाई सी, ठीक है ना, माइनस वन बाई सी, इधर से आपका One by omega two minus one by omega one, तभी तो प्लस आएगा, is equals to two R, got it. और यहाँ से omega two minus omega one, ठीक है ना, एल माइनस माइनस की जगह प्लस कर दोगे तो ये भी क्या हो जाएगा आपका वन बाई सी, इधर से ओमेगा वन की बजाय omega two minus omega one हो जाएगा, नीचे ओमेगा वन ओमेगा टू। आपको पता है one by C omega one omega two is L only, तो इसकी जगह आप एल ले लो। So omega two minus this is going to be two R, so omega two minus omega one common लेकर यहाँ से आपका this is L plus again L which is equals to two R, और you can say omega two minus omega one in bracket two L equals to two R, two से टू कट जाएगा आपका, so you can say that omega two minus omega one is equals to R by L, right बच्चा पार्टी। ये भी आपको समझ में आ गया। सर ये क्यों निकाला, मतलब इसके पीछे पर्पस क्या है निकालने का? इसका पर्पस सिर्फ और सिर्फ इतना है बच्चों कि मुझे आपको क्वालिटी फैक्टर समझाना था। It was omega R by omega two minus omega one, और you can say omega R by R by L, L अपना ऊपर चला गया, so you can say this is omega R by अपना आर इज, यानी कि आप क्वालिटी फैक्टर बढ़ा सकते हो अगर आपने इंडक्टेंस को बढ़ा दिया या कैपेसिटेंस को घटा दिया। कैपेसिटेंस को घटा दिया सर वो कैसे पता चलेगा? वो पता चल सकता है बेटा कुछ इस प्रकार से कि आपको पता चला, आपको पता चला कि सर ओमेगा आर एल जो होता है वो one by omega R C हो जाएगा, and you know that omega R square is one by L, L C, है ना। सो ओमेगा आर के बजाय क्या हो जाएगा यहाँ पर one by root L C into L by R, one by R तो बाहर है ही है, वन बाई आर तो बाहर है ही है, ठीक है ना। इधर से क्या आ जाएगा, रूट में एल रूट में आएगा तो एल स्क्वायर, नीचे एल सी, एल से एल कट जाएगा, दिस गोइंग टू बी आपका वन बाई आर अपना रूट एल बाई सी, यानी कि क्वालिटी फैक्टर आपको यहाँ से ये भी मिल गया था, this is one by R root L by C. आई बात समझ में? ये भी आपको मिल गया कि भैया एल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और सी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। हाँ एक और चीज़ लिख सकते हो, क्वालिटी फैक्टर आपने बोला sir omega R L by omega R L by R, एक काम करो मल्टीप्लाई करो I R M S से, डिवाइड भी करो I R M S से, ये क्या हो जाएगा omega L is like XL, तो ये हो जाएगा आपका voltage drop, voltage drop across L और सी, और ये नीचे वाला हो जाएगा अप्लाइड वोल्टेज। असल में अप्लाइड वोल्टेज जो होता है ना वही आपका वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस रेजिस्टेंस होता है, ठीक है ना। तो ये आपका इधर से भी फॉर्मूला आ सकता है। वही रेडियो वाला कॉन्सेप्ट समझाया मैंने आपको, तो रेडियो ट्यूनिंग वाला कॉन्सेप्ट आप यहाँ पर कर सकते हो। एक बेसिक क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन दूँगा, एक बेसिक क्वेश्चन देने के बाद फिर हम लोग सीधा सीधा बढ़ जाएँगे आगे और अपना power in an AC circuit कर लेंगे। फिर ट्रांसफार्मर चैप्टर खत्म हो गया, बहुत ईजी है, मतलब कोई बहुत बड़ी आ, आ, बात नहीं है। अभी इससे इसके बाद मैक्स टू मैक्स जितना मुझे लगता है तो 45 मिनट्स का चैप्टर बचा हुआ है, 45 मिनट्स में अपना ये खत्म हो जाएगा। But the question is here is बच्चों, क्वेश्चन here is कि sir sir a resistor of a resistor of 12 ohm A capacitor of reactance 14 ohm and a pure inductor and a pure inductor of inductance 0.1 Henry are joined are joined in series and placed across and placed across a 200 volt 50 hertz AC supply. Calculate, calculate the current in the circuit. दूसरा, दूसरा फेज एंगल, अपना पाई को आप 3 लिख लो, just for the sake of calculation, just for the sake of calculation, ठीक है ना। सर ये क्या बोल रहा है, रजिस्टर दे दिया, एक्सी दे दिया और आपका एल दे दिया, सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है ना। ध्यान से देखना, इसने, इसने कैपेसिटेंस नहीं दिया, इसने आपको रिएक्टेंस दिया, ठीक है, रेजिस्टेंस दिया और इंडक्टेंस का इंडक्टेंस नहीं दिया, इंडक्टर मतलब अपना इंडक्टेंस दिया, इंडक्टिव रिएक्टेंस नहीं दिया, फ्रीक्वेंसी दे दिया आपको और वोल्टेज दे दिया। मैंने कहा था जब वोल्टेज देते तो वही आपका आरएमएस वोल्टेज होता है। तो सबसे पहले जब यहाँ पर आपको करंट पूछ रहा है, यानी कि आप यहाँ से आपसे क्या पूछ रहा है, आई आर एम एस पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है बच्चों, आई आर एम एस पूछ रहा है। कॉन्सेप्ट को समझो, कॉन्सेप्ट को समझो। सबसे पहला पहला हिस्सा जो यहाँ पर आने वाला है दैट इज आर गिवन है 12 ओम, एक्सी गिवन है 14 ohm and inductance is 0.1 henry. So E R M S is going to be 200 volt बच्चा पार्टी, फ्रीक्वेंसी इज 50 हर्ट्ज। यहाँ पर आप एक्सएल की बात करेंगे तो क्या आएगा, XL is going to be बच्चा party, XL is going to be बच्चा पार्टी ओमेगा एल। वैसे तो आप जेड की भी बात कर सकते हैं which is R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो एक्सएल तो ओमेगा एल हो गया, यानी 2 पाई न्यू एल, यानी 2 पाई की जगह 3 लेना था, न्यू आपका 50 दे रखा है, एल इज 0.1, पॉइंट से ये हट जाएगा, पाँच दूना दस, तीन तीस, 30 ओम आ गया आपका एक्सएल। एक्सी आपको ऑलरेडी 14 ओम दे रखा है, आर आपको ऑलरेडी 12 ओम दे रखा है। जेड निकालो एक बारी, कैसे निकलेगा, अपना 12 का square plus XL minus XC, यानी कि 30 माइनस 14 तो 16 का स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा अपना root of one forty four plus two fifty six, यानी रूट ऑफ 400, यानी आप कह सकते हो 20 ohm. So Z is going to be 20 ohm. और अगर करंट की बात करते हैं तो I R M S is going to be E R M S over Z, यानी ई आर एम एस कितना दे रखा है 200 वोल्ट और जेड कितना दे रखा है 20, तो करंट हो गया आपका 10 एम्पियर। करंट कितना हो गया 10 एम्पियर। और अगर फेज डिफरेंस पूछ भी लिया उसने, अगर फेज डिफरेंस पूछ भी लिया तो आपको पता है कि ऐसा एल सी आर सर्किट में एक्स एल माइनस एक्स सी या फिर एक्स सी माइनस एक्स एल बटा आर, एक्स एल कितना 30, एक्स सी कितना 14, आर कितना 12। So this is going to be, this is going to be 16 बटा 12 and, and, and this is going to be four by three. और आपको पता रहना चाहिए फॉर कॉम्पिटेटिव पर्पस कि अगर एक ट्रायंगल है, ये आपका फिफ्टी, ये आपका 30 है, ठीक है ना, ये आपका 30 है, ठीक है ना, 37 डिग्री होता है एक, और एक फिफ्टी, 53 डिग्री होता है। तो 37 के हिसाब से 3 के सामने 3 वाला और 53 के सामने 4 वाला और इसके सामने या 5 वाला, तो आपका टेन फिफ्टी थ्री जो होगा ना, that is going to be आपका सामने परपेंडिकुलर फोर बाई थ्री। सो ये फोर बाई थ्री आया, यानी कि 53 डिग्री एंगल है फेज डिफरेंस, यानी कि phase difference is going to be 53 angle. इस तरीके से बच्चों आपसे वो क्वेश्चंस पूछ सकता है, इस तरीके से आपसे ये क्वेश्चंस पूछ सकता है। मतलब अगर ऐसे क्वेश्चंस कभी आ जाए ना तो आपको घबराना नहीं है, आपको ये सीधा सीधा जवाब देना है उनको कि भैया अपना ये हो गया। गॉट इट गाइस, आई बात समझ? Okay, now second last topic, power in an AC circuit. अब सेकंड लास्ट टॉपिक है बच्चों, power in an AC circuit. Sir वो कैसे करेंगे? बहुत सिंपल है बच्चों, बहुत सिंपल है, मैं आपको समझाता हूँ, मेरी बात को समझना बच्चों। Power in an AC circuit, power in an AC circuit, power in an AC circuit, ये क्या है? आपको पता है पावर का मतलब क्या है? रेट ऑफ डूइंग वर्क या energy consumed in the circuit per unit time, है ना। आप ये कह सकते हो कि rate at which energy is consumed in an electric circuit, in an electric circuit, एक इलेक्ट्रिक सर्किट में एनर्जी कंज्यूम हो रही है पर यूनिट टाइम, है ना। So you can say that E is going to be E naught sine omega t and I is going to be I naught sine omega t minus phi. For an example, generally तो देखो पावर वी आई होता है कहां पर, डीसी में, बट यहां पर आप E R M S into V R M S नहीं कर सकते। यहां पर आप थोड़ा करके देखो, सपोज करते हैं power instantaneous E into E I है, ठीक है ना, यानी E naught sine omega t into बच्चा party I naught sine omega t minus phi, like this, ठीक है ना, लाइक दिस। आप कॉन्सेप्ट को समझो बेटा, कॉन्सेप्ट समझो। ई नॉट आई नॉट आप बाहर ले लो, यहां से साइन ओमेगा टी है और ये sine omega t minus phi है बच्चे, साइन ए साइन बी है। मैं एक काम करता हूं, मैं कहूंगा बेटा मल्टीप्लाई एंड डिवाइड, यहीं पर लिख देता हूं multiply and divide by two, and divide by two. So you can say बच्चों that this is I naught E naught, अपना टू से मल्टीप्लाई किया तो two sine A sine B divide by two भी कर दो। आपको एक चीज़ पता रहनी चाहिए कि sir two sine A sine B, two sine A sine B is going to be cos A minus B minus cos A plus B minus cos A plus B. आई बात समझ? तो आप यहां से ये भी कह सकते हो कि sir this is E naught by root two, I naught by root two, ये two sine A sine B है, so this is going to be A और इसको मैंने बी माना हुआ है, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा अपना कॉस ए मानी omega t minus B, omega t minus minus plus pi minus cos A plus B यानी omega t plus omega t minus pi. ये हो गया आपका ओमेगा टी से अपना, यहां से देखो ओमेगा टी से ओमेगा टी कैंसिल आउट हो गया, तो ये हो गया ई नॉट यानी E naught by root two क्या हो गया ई आर एम एस, ये आपका I R M S, इधर से आपका कॉस फाई, ठीक है ना, minus cos two omega t minus phi. आ रही है बात समझ भैया? ये जो है ना, ये ये जो ये जो दूसरा टर्म है ना, ये वाला, ये असल में टाइम डिपेंडेंट टर्म है, तो इसका एवरेज एक कंप्लीट साइकिल के अक्रॉस जीरो होगा। तो यहाँ लिख लेता हूँ, यहाँ लिख लेता हूँ, ऐसा मत समझना कि मतलब लिखूंगा नहीं तो फिर आपको समझ में आ जाएगा। Because cos two omega t minus phi, this is a time dependent term, time dependent term, therefore its average value, its average over a cycle is zero, its average over a cycle is zero बच्चा party. So you can say now that power average is E naught I naught by 2 cos phi. Power average is E naught I naught by 2 cos phi, क्योंकि ये तो आपका वैसे भी जीरो हो गया। Now, now you can say that, now you can say that, or you can say power average is E R M S I R M S into cos phi. अब आप ये कह सकते हैं कि sir, sir this is our true power जो अपने को एसी में चाहिए था, this is our apparent power जो आप सोच रहे थे कि इसके बराबर होगा, तो लेकिन ट्रू पावर, अब ये कॉस फाई क्या है, this is our power factor, this is our power factor. आ रही बात समझ? This is our power factor. I hope this is clear. Sir अगर एक ट्रायंगल बनाऊं, फाई बनाऊं, ये z है ये r है, तो कॉस फाई क्या होता है, r बाई जेड। तो कभी अगर पावर फैक्टर हो तो r बाई जेड बना लो। इस पावर फैक्टर के बिहाफ पे आपको पता चल सकता है भैया सर्किट कैपेसिटिव है, इंडक्टिव है, रेजिस्टिव है, एलसीआर है, क्या है। अच्छा देखो सर कैसे पता चलेगा, कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करूं। कॉस फाई अगर आपका जीरो है, तो आपका पावर क्या होएगा, E R M S I R M S into zero. अब ये तो जीरो ही हो गया, तो एवरेज पावर जीरो होगा। बट कॉस फाई जीरो कब होगा? जब आपका फाई नाइन्टी डिग्री होगा, हाँ या ना? ऐसा कब होता है? इंडक्टेंस के केस में। कब होता है? इंडक्टेंस के केस में। अच्छा, कॉस फाई जीरो तब भी होता है जब आपका phase difference minus pi by two है। You know why? Because cos of minus theta जो होता है वो प्लस कॉस थीटा ही होता है, वो प्लस कॉस थीटा ही होता है। तब भी आप कह सकते हो सर पी बराबर E R M S into I R M S into अपना जीरो। बात समझ में आ रही? तब भी आप ये कह सकते हो कि सर पावर इज जीरो। ये कौन से केस में? अपना वही कैपेसिटेंस के केस में, है ना, अपना कैपेसिटेंस के केस में। I hope this is also clear. Sir बात आपकी सही। हाँ, कॉस फाई वन कब होगा? जब आपका प्योर रेजिस्टिव केस है या फिर आपका रेजोनेंस वाली कहानी, तब हो जाएगा आपका पावर एवरेज कितना, E R M S I R M S, because cos phi तो आपका सीधा सीधा वन है। मेरी बात समझ में आ रही है? कॉस फाई तो आपका सीधा सीधा वन है। I hope this is clear, right बच्चा पार्टी? तो इसका मतलब एक काम करते हैं ना, इसका मतलब एक काम करते हैं, यहां से जरा डेरिवेशंस निकालने की कोशिश करते हैं। क्या क्या? Average power associated with resistor, average power associated with inductor, then average power associated with capacitor. एक बार जरा यहाँ से डेरिवेशन निकालने की कोशिश करते हैं। अगर आप लोगों को स्पीड बहुत फास्ट लग रही है बच्चों तो थोड़ा सा, थोड़ा सा पॉज लो, रेस्ट करो, कोई बात नहीं, थोड़ा धीरे देखो। अब मैं कोशिश करूंगा इससे ज़्यादा स्पीड थोड़ा स्लो करूं, क्योंकि मुझे भी रियलाइज़ हो रहा है कि दो घंटे में ही लगभग अभी, अभी आधे घंटे और ढाई घंटे में चैप्टर इतना बड़ा ख़त्म हो गया, जिसमें हमने क्वेश्चंस भी करे। ना तेज़ी तो चला हूँ, बट ठीक है, मतलब आप यूँ समझो One Shot है ना, तो One Shot में तो बहुत सारे लोग रिवीजन कराते हैं, हमने तो फिर भी पूरा डिटेल कर लिया है ना। सो आप लोग ज़रा पॉज लीजिए एक सेकेंड, I will be back. और अभी स्टार्ट करते हैं ज़रा पावर फैक्टर वाला, ये पावर एसोसिएटेड वाला concept. So yes guys, I am back, ठीक है ना। सर आप तो गए ही नहीं थे। अरे तो रिकॉर्डिंग पॉज करी थी, गया तो था, ठीक है, गया तो था। सोच के देखो रात के टाइम पे ना, अभी आप लोग एक सवाल पूछते हो ना, सर रात के टाइम पढ़ना चाहिए दिन के टाइम पढ़ना चाहिए? सेम रात के टाइम पढ़ाना चाहिए दिन के टाइम पढ़ाना चाहिए। जब शुरुआत करी थी ना, it was approximately twelve, twelve twenty, चार दस, चार तीन हो रहे हैं, ट्वेल्व ट्वेंटी की अप्रॉक्सीमेशन करी थी, ठीक है ना, और चार तीन हो रहे हैं, यानी कि अ, दो घंटे का लेक्चर अब तक हुआ है। तो बारह से बीस से एक बीस, दो बीस, कायदे से ढाई बजे तक मेरे को मतलब अब तक ये कंप्लीट करना था, बट चार तीन यानी कि वन आवर थर्टी मिनट्स मैंने एक हिसाब से वेस्ट कर दिया।
यानी कि वन आवर थर्टी मिनट्स मैंने एक हिसाब से वेस्ट कर दिया रात रात में। और दिन में यही लेक्चर ले रहे होते तो एक साथ ले लेते, समझ रहे हो। तो इसलिए मतलब देखो कोशिश यही करनी चाहिए कि सुबह पढ़ाई करें, बाकी देखो रात में तो फिर अपना देखो दिमाग में तो डला ही हुआ है कि रात में करेंगे, आपके सर भी तो रात में ही पढ़ा रहे हैं, ठीक है। चलो देखो, सो भैया now average power, average power associated with a resistor, average power associated with a resistor, average power associated with a resistor, got it? So this is going to be V is I naught sin omega, V is V naught sin omega t, got it? क्योंकि भैया I और V में कोई फेज डिफरेंस नहीं होता, and I is I naught sin omega t। Ji sir, तो इसका मतलब अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि work done in small time dt, मुझे तो एवरेज पावर चाहिए, और पावर एवरेज क्या होगा, work done per unit time, यानी अपॉन टी कर देंगे। तो पहले वर्क डन निकालो, उसको टी से डिवाइड कर दो। Work done in small time d t, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, डी डब्ल्यू बराबर पी इंटू डी टी। तो सर पी क्या है, V I into D T, यानी V naught I naught sine square omega t into d t. भैया इसको मल्टीप्लाई कर दो पहला और दूसरे को, दिक्कत क्या है सर, ये भी बात सही है। V naught I naught, two से डिवाइड मारो, टू से मल्टीप्लाई करो। सर ऐसा क्यों किया? बिकॉज आपको पता है कि two sine square theta is one minus cos two theta, that simply means sine square theta बराबर one minus cos two theta by two. तो आप ये भी कह सकते हो कि सर ये डी डब्ल्यू है, अभी टोटल वर्क डन नहीं है ये। सर डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन यानी वर्क डन बराबर V naught I naught by two, ये तो बाहर ही है, integration of one minus cos two omega t, ठीक है ना, one minus cos two omega t, one minus cos two omega t by two, ठीक है ना। अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बाई टू तो नहीं आएगा ना, बट एक बार टू ले लिया भैया, एक बार ही टू ले लिया भैया, बार बार थोड़ी करो, हम, हमारे पास तो टू साइन स्क्वायर थीटा है ना, ठीक है ना, ऑलरेडी एक बार टू ले चुके हैं, ठीक है। तो ये ऐसे आ गया। अब इसको डी टी से मल्टीप्लाई कर दो, लिमिट्स कहाँ से निकालोगे, जीरो से कैपिटल टी तक। आ रही है बात समझ? सर अगर यहाँ तक कहानी ठीक है तो वर्क डन क्या हो जाएगा अपना, V naught by root two, ji sir, I naught by root two, okay sir, one का इंटीग्रेशन स्मॉल टी, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से टी तक, minus cos two omega t का, कॉस का तो प्लस ही रहेगा, तो साइन टू ओमेगा टी, और आपको सिखाया था डिवाइड करेंगे इसके डिफ्रेंसिएशन से एन टू ओमेगा, जीरो से टी तक। Sir V R M S, I R M S, T minus T minus, ठीक है ना, टी माइनस अपना one by two omega sine of two into two pi four pi by T, एक बारी स्मॉल टी की जगह कैपिटल टी माइनस एक बारी स्मॉल टी की जगह ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, तो आपको मिला V R M S I R M S into T. What is this? Work done. Work done per unit time is V R M S I R M S. और आपको पता है that power is work done per unit time. What is this average power? Which is V R M S into I R M S. और आपको पता है वैसे भी क्योंकि कॉस फाई वन है प्योर रेजिस्टर में, तो इसलिए power V R M S into I R M S आएगा। ये हमें पता था, बट मैंने आपको डिराइव कराया। कभी अगर ऐसा क्वेश्चन आए और स्टेप में फंस जाओ तो आपको पता रहना चाहिए। या आप वी, अब देखो वी बराबर I R तो आई बराबर वी बाई आर, तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो V R M S square by R. आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो, this is going to be V R M S square by R. I hope this is clear, right? ठीक है जी। रेजिस्टर के अक्रॉस आपने पावर ले लिया, हमें पता है average power associated with inductor zero है, कैपेसिटर जीरो है। डेरिवेशन कर लेते हैं, थोड़ा सा आपको आइडिया लगा रहेगा। Now average power associated with inductor, average power associated with inductor, आ रही बात समझ? Average power associated with inductor. Sir, V is going to be V naught sine omega t, I is going to be I naught sine omega t minus pi by 2, right है जी? और you can say, और you can say minus बाहर ले लोगे तो माइनस आई नॉट साइन, ये प्लस हो जाएगा pi by two minus omega t, और आपको पता है sine ninety minus theta is cos theta, this you very well know. So this is going to be minus I naught cos omega t. आई बात समझ? आई आपको मिल गया, वी आपको मिल गया। पावर आपको पता है कि D W by D T होगा, तो अगर डी डब्ल्यू की बात करनी है तो वो पी इंटू डी टी होगा, वो पी इंटू डी टी होगा, हाँ या ना? एनी प्रॉब्लम नहीं ना? इसका मतलब minus V naught I naught sine omega t into cos omega t into d t, hmm, G W. तो इसका मतलब वर्क डन के लिए डी डब्ल्यू का मारो इंटीग्रेशन, यहाँ से V naught I naught, again two से डिवाइड करो, इंटीग्रेशन करो two sine omega t cos omega t into d t. And you very well know this that that two sine theta is, sorry, uh, Two sine theta cos theta is sine two theta, two sine theta cos theta is sine two theta. आ रही है बात समझ? यानी कि आप यहाँ से समझ सकते हो कि sir this is going to be, this is going to be, अच्छा माइनस भी था, माइनस को याद रखना हमेशा, और साइन का तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक है। So V naught I naught by two sine two theta का, वैसे पहले माइनस था, अभी माइनस रहने दो पहले, साइन टू थीटा का minus cos two omega t, नीचे आपका टू ओमेगा आ गया जीरो से टी तक, ठीक है ना, यहाँ पर भी जीरो से टी तक। Now this is, this is what V naught I naught by four omega minus minus plus and cos of two into two pi by T, एक बारी कैपिटल टी माइनस एक बारी कॉस जीरो, कॉस जीरो वन होता है, ये वन होता है, so this is zero only. Work done ही जीरो हो गया तो एवरेज पावर तो ऑटोमेटिकली जीरो हो गया, दैट इज डब्ल्यू बटा capital T, which is obviously zero, which is obviously zero. आई बात समझ, आई बात समझ। अब आपको कैपेसिटर में क्या करना है, सेम कॉन्सेप्ट है, कोई बहुत बड़ी तीर नहीं मारनी कैपेसिटर में। लिख लो चलो, <laughs> average power associated with pure capacitor, average power associated with pure capacitor, average power associated with pure capacitor. अगर आप ध्यान से देखोगे आपको पता है V बराबर Q बटा C होता है। चलो एनर्जी तो छोड़ो ना, एनर्जी का तो क्या ही करेंगे, नॉर्मल निकाल लो। V is V naught sine omega t, हाँ यहाँ पर I होता है I naught sine omega t plus pi by two, I होता है ऐसा, यहाँ पर क्या होता है ऐसा, I होता है ऐसा। अब साइन थीटा प्लस नाइन्टी भी अगर होगा ना तो ये आपका प्लस साइन थीटा आएगा, because sine is positive in second quadrant. Sine जो होता है वो सेकेंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव रहता है। That simply means, this simply means that this is going to be, this is going to be I naught cos omega t, right है जी। तो अब आप समझो, अब आप समझो, अब आप समझो कि आपका जो वर्क डन है ना डी डब्ल्यू, वो क्या होगा, पी डी टी, यानी वी आई डी टी, यानी V naught I naught sine omega t cos omega t into D T. अब माइनस नहीं है आपका, प्लस ही है, बस पूरा सेम है। वहाँ पे माइनस लग रहा था, यहाँ पे प्लस, वहाँ पे अल्टीमेटली लास्ट में प्लस को जीरो से मल्टीप्लाई करना था, यहाँ पर माइनस को जीरो से।
Now D W बराबर V naught I naught by two into two sine omega t cos omega t into d t. भैया two sine omega t cos omega t sine two omega t, so V naught I naught by two into sine two omega t, समझ में आया कि नहीं आया, into d t. This is D W. Again again D W का मारो इंटीग्रेशन तो आएगा वर्क डन, यहाँ आएगा आपका, यहाँ आएगा आपका V naught I naught by two integration of sine two omega t into d t, zero से कैपिटल टी तक। कॉन्सेप्ट को समझना, W is V naught I naught by two, sine two omega t का मतलब होता है minus cos two omega t by two omega zero से टी तक, और you can say work done is V naught I naught by four omega, वो भी माइनस में, वो भी माइनस में, इधर आ जाएगा आपका cos of two into two pi by t, small t की जगह एक बारी कैपिटल टी माइनस एक बारी कॉस ज़ीरो। भैया फोर पाई वाला भी वन होता है, ये भी वन होता है, सो आंसर इज अल्टीमेटली फिर भी ज़ीरो। अगर ये ज़ीरो है तो एवरेज पावर तो डब्ल्यू बटा टी है, विच इज़ अगेन ज़ीरो। इसका मतलब average power associated with a pure capacitor is also zero. इसका मतलब average power associated with a pure capacitor is always zero. एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, पहले ना एक बार ट्रांसफार्मर ख़त्म कर देते हैं, कहीं पता चले नींद नींद के चक्कर में बाद में मैं आपसे कह दूं कि भैया आज नहीं कर पाएंगे, अगली क्लास में <laughs> ख़त्म करते हैं, तो उससे पहले एक बार ट्रांसफार्मर को ख़त्म कर लेते हैं, क्वेश्चंस फिर कर लेंगे, चैप्टर्स तो मतलब चैप्टर एटलीस्ट फिनिश कर देते हैं, सेफर साइड पर खेलते हैं ना। ट्रांसफार्मर अब क्या है बच्चों, ट्रांसफार्मर। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ट्रांसफार्मर क्या है बच्चों, ट्रांसफार्मर एक ऐसा इलेक्ट्रिकल डिवाइस है वो जो अगर कम एसी है तो उसको बढ़ाने के काम आता है, और अगर अगर बढ़ा हुआ एसी है तो उसको कम कम करने के काम आता है। यानी it is an electrical device which is used to convert low AC at high and high at low. और इसीलिए इसके दो दो तरीके के ट्रांसफार्मर होते हैं, step up transformer and step down transformer. क्या कह सकते हो आप? Transformer is an electrical device for converting an AC at low voltage into that at high voltage और वाइस वर्सा बेटा, और वाइस वर्सा। मेरी बात समझ रहे हो? और वाइस वर्सा। अगर ये आउटपुट वोल्टेज बढ़ा के देगा तो step up transformer, output voltage घटा के देगा तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। कहने का मतलब, कहने का मतलब if it increases the input voltage, if it increases the input voltage, it is called, it is called step up transformer, and if it decreases the input voltage, it is called step down transformer. It is called step down transformer. बात समझो, असल में एक आपका प्राइमरी कॉइल है, आपने एसी सोर्स कनेक्ट किया, ठीक है, ईएमआई के प्रिंसिपल काम करता है यहाँ पर, ठीक है ना। यहाँ पर ये आपने ऐसे करके और ये आपने यहाँ से मान लेते यू समझ लो लोड है यहाँ पर, ठीक है ना, रेजिस्टेंस कुछ भी लगा दिया आपने लोड, ठीक है ना। इसको बोलते हैं प्राइमरी कॉइल, ये होता है सेकेंडरी कॉइल। सबसे पहले पहले यहाँ पर एक बार इसका प्रिंसिपल लिख लो, एक बार इसका प्रिंसिपल लिख लो। ये ईएमआई के प्रिंसिपल पे काम करता है कि अगर प्राइमरी कॉइल के अक्रॉस आपने करंट दिया तो सेकेंडरी कॉइल के अक्रॉस मैग्नेटिक फ्लक्स का चेंज होगा और उसमें करंट का इंडक्शन होगा। प्रॉपर ईएमआई का प्रिंसिपल लिख लो पूरा पूरा। कैसा? It works on the principle of EMI का मतलब mutual induction. It works on the principle of mutual induction बेटा, ये आपका म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पे काम करता है। That is, that is when a changing current is passed through, when a changing current is passed through one of the two inductively coupled coils, one of the two inductively coupled coils, an induced EMF is set up in another coil.
An induced EMF is set up in another coil. An induced EMF is set up in another coil. मेरी बात समझ में आ रही है? इसका तो सीधा सीधा एक मतलब ये है बच्चों कि अगर आप इधर देखोगे तो बड़ी सिंपल सी बात है, प्राइमरी कॉइल में अपना इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा, ठीक है ना। टर्मिनल्स मान लेते हैं ओपन है, एक कॉइल का एन वन टर्न्स है, दूसरे कॉइल का एन टू टर्न्स है। प्राइमरी कॉइल में जो ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा, तो आप ये लिख सकते हो बच्चों कि सर थियरी लिखवा रहा हूँ अब यहाँ पर, EMF induced in primary coil, EMF induced in primary coil E1 is going to be minus N1 d phi by dt, ठीक है ना। और सेकेंडरी कॉइल में minus N two minus N two d phi by dt. What is this? अपना वही सेकेंडरी कॉइल में EMF induced. So EMF induced in secondary coil, got it? EMF induced in secondary coil. अगर मैं दोनों का रेशियो ले लूँ, अगर मैं दोनों का रेशियो ले लूँ तो E one by E two क्या मिलेगा मुझे, N one by N two, ठीक है ना। E one by E two क्या मिलेगा, N one by N two. और दूसरी बारी में अगर आप देखोगे, दूसरी बारी में अगर आप देखोगे तो बड़ी सिंपल सी बात है यार, बड़ी सिंपल सी बात है कि अब देखो दो चीज़ें हैं, if N two is greater than N one तो E two will be greater than E one, और इस केस में ट्रांसफार्मर होगा स्टेप अप ट्रांसफार्मर, यानी स्टेप अप ट्रांसफार्मर में क्या होना चाहिए, नंबर ऑफ, यानी स्टेप अप ट्रांसफार्मर बेटा क्या होना चाहिए, number of secondary coil should be greater than number of primary coil, step up transformer, got it guys. और दूसरा, अगर N two is less than N one, यानी प्राइमरी कॉइल्स अगर ज़्यादा होंगे तो E two will be less than E one, इसको बोलते हैं step down transformer. Step down transformer में वोल्टेज अपने को कम चाहिए, अगर कम वोल्टेज चाहिए तो कम वोल्टेज क्या करेगा बच्चों, कम वोल्टेज क्या करेगा, उसके लिए आपका जो, जो सेकेंडरी कॉइल है ना उसके अक्रॉस नंबर ऑफ टर्न्स कम होने चाहिए। समझ में आया कि नहीं आया? अब देखो दो चीज़ें होती है, अगर हम ट्रांसफार्मर को आइडियल मान के चले तो जितना पावर आप इनपुट दोगे उतना ही पावर आउटपुट देगा वो, ऐसा होता नहीं है जनरली, हंड्रेड परसेंट पॉसिबल नहीं है, लॉस तो होता ही होता है, बट अगर मान के चले तो सो ऐसा बोल के चल सकते हैं हम लोग कि assuming the transformer, assuming the transformer to be ideal, to be ideal, so that there are no energy losses. अगर एनर्जी लॉस नहीं हुआ तो क्या करोगे आप sir? In that case input power is going to be output power, input power is going to be output power. बच्चा पार्टी है ना, है ना बच्चों? Yes sir, input power is going to be output power, यानी E one I one is going to be E two I two, यानी E one I one is going to be E two I two, और you can say E one बटा E two is going to be I two बटा आई वन, या सीधा सीधा N one by N two. तो एक तो आपका ये भी आ गया, एक तो आपका ये भी आ गया, यानी कि करंट के तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गए, ठीक है ना। अब ये कैसे पता चलेगा कि कौन सा ट्रांसफार्मर कितना ज़्यादा एफिशिएंट है, कितना ज़्यादा अच्छा है, कितना ज़्यादा अच्छा नहीं है? तो वहाँ पर अपने को निकालना पड़ेगा एफिशिएंसी ऑफ अ ट्रांसफार्मर। ये लिख लिया होगा आप लोगों ने, चले आगे। Now, now we can say that, now we can say that efficiency, efficiency of a transformer, यानी एफिशिएंसी का मतलब पावर इनपुट ओवर, ठीक है ना, इवन पावर आउटपुट कितना देगा और कितना आप दे रहे हो उसको, उस हिसाब से पावर आउटपुट ओवर कितना आप इनपुट दे रहे हो, अगर उसको मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँ तो अपने को एफिशिएंसी के बारे में पता चल जाएगा। जनरली अगर देखा जाए, जनरली अगर देखा जाए रियल ट्रांसफार्मर्स की तो एफिशिएंसी काफ़ी हाई रहती है, मतलब ninety two ninety nine percent, but you can say that hundred percent तो मतलब नहीं ही होती है, हंड्रेड परसेंट एनर्जी लॉसेस तो होता ही है। तो आप ये स्टेटमेंट ज़रूर ऐड कर देना कि the efficiency of, the efficiency of real transformers is fairly high, is fairly high, ninety to ninety-nine percent to not hundred percent। मतलब हंड्रेड परसेंट तो नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट तो नहीं ही होगा। आई बात समझ? अब सर ये जो लॉसेज हो रहे हैं, एनर्जी लॉसेज है, किस किस फॉर्म में हो रहे हैं? तो एनर्जी लॉसेज आपको बता दूं मैं किस किस वजह से हो रहे हैं। एक तो कॉपर लॉस, कॉपर वायर है बेटा, ठीक है ना, जो वो वायर है करंट जाएगा तो हीट भी होएगी वायर, हाँ है ना, जो प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल्स को बनाने में लग रही है वही तो कॉपर वायर है। समझ में आया कि नहीं आया? तो सर कॉपर वायर इसको मिनिमाइज कैसे करा जा सकता है? How can we minimise this? हाँ, आप थिक कॉपर वायर यूज करो क्योंकि एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है ना, और उसका रेजिस्टेंस उतना ही कम होएगा, उसका रेजिस्टेंस उतना ही कम होएगा तो करंट जो है ना इजीली जाएगा, मतलब उसको लड़ाई झगड़ा नहीं करना पड़ेगा। तो फिर वही वाली बात है ना, कॉपर लॉस यानी उतना ज़्यादा हीट लॉस नहीं होगा, इतना ज़्यादा एनर्जी लॉस नहीं होगा। मैंने आपको बताया था ट्रांसफार्मर्स में अपन लोग एडी करंट का भी मतलब इंडक्शन होता है, क्योंकि इंडक्शन हो रहा है तो एडी करंट लॉस है ना। आयरन कोर होता है यहाँ पर भी, ठीक है ना, जो हीट के फॉर्म में एनर्जी को लॉस कर रहा होगा। तो यहाँ पर भी अगर मिनिमाइजेशन देखना है तो वो अपना एडी करंट क्या होता है, लैमिनेटेड कोर यूज़ कर लो, अपना लैमिनेटेड कोर यूज़ कर लो। जैसे जैसे एडी करंट्स का मिनिमाइजेशन है ना, वैसे ही अपना यूज़ लैमिनेटेड कोर। तीसरा आप देख सकते हो फ्लक्स लीकेज, है ना, फ्लक्स लीकेज, क्योंकि एक कॉइल दूसरा कॉइल हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, मतलब इसमें कुछ नया नहीं पढ़ रहे, एक कॉइल का फ्लक्स दूसरे कॉइल के अक्रॉस। तो इसके लिए आप मिनिमाइजेशन अगर देखना चाहो तो क्या कर सकते हो, सीधा सीधा एक कॉइल को दूसरे कॉइल के ऊपर वाउंड कर दो, एक कॉइल को दूसरे कॉइल के ऊपर वाउंड कर दो। So you can say that, you can say that it can be minimized, it can be minimized by wounding one coil over another, one coil over another, ठीक है ना। और एक होता है बेटा, एक होता है हमिंग लॉस। असल में, असल में ऐसे हम्म, ऐसी आवाज आती है, तो हमिंग मतलब हमिंग साउंड के फॉर्म में, यानी कौन सी energy, electrical energy is lost in the form of humming sound, ठीक है ना। आई बात समझ? ये थे आपके, ये थे आपके लॉसेस। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है सर? लॉसेस तो ठीक है, ट्रांसफार्मर कहाँ कहाँ यूज होता है? So what are the uses of transformer, last topic, what are the uses of transformer. भैया अगर इतना सब कुछ लॉसेस भी हो रहा है फिर भी यूज हो रहा है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं तो हो। यूजेस क्या होंगे आपके? रेडियो रिसीवर्स में लग सकते हैं, रेडियो रिसीवर्स में लगे होते हैं ट्रांसफार्मर, लग सकते हैं या लगे होते हैं, टेलीफोन में लगे होते हैं, लाउड स्पीकर्स में लगे होते हैं। कहाँ पर? लाउड स्पीकर्स में लगे होते हैं। उसके बाद आपका वोल्टेज रेगुलेटर जो टीवी के लिए यूज़ होता है, जो रेफ्रिजरेटर्स के लिए यूज़ होता है, जो एसी के लिए यूज़ होता है, कंप्यूटर्स के लिए यूज़ होता है, ठीक है ना, स्टेबलाइज्ड पावर सप्लाई में, तो इन सब जगह मतलब ये यूज़ होता है। मतलब आप ये समझो एक्सरेज की प्रोडक्शन के लिए अपने को step down transformer, sorry step up transformer use करना पड़ सकता है। समझ में आया कि नहीं आया? ये सब चीज़ जो है ना, ये सब चीज़ जो है ना, देखो जनरली ऐसा भी होता है कि ये ट्रांसफार्मर अपना वहाँ पर भी यूज़ होता है जब मतलब आपका जो इलेक्ट्रिक जनरेशन स्टेशन है ना, ठीक है ना, जिसको आप बोलते हो जनरेटिंग स्टेशन, जहाँ से आप कंज्यूमर तक इलेक्ट्रिसिटी पहुँचाते हो, वहाँ पर भी ट्रांसफार्मर्स का ही यूज़ होता है। आपने देखा होगा ऐसा लिखा होता है, मतलब तो बेसिकली क्या होता है, जनरेटिंग स्टेशन पे ट्रांसफार्मर रखा होता है, उसको कुछ भी वोल्टेज दिया होता है तो वापस स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, वोल्टेज बहुत ज़्यादा बढ़ा दी जाती है, फिर वहाँ से आपका सब स्टेशन होता है, फिर आपका एरिया का सब स्टेशन होता है, फिर उसके बाद कंज्यूमर का ट्रांसफार्मर होता है, उसके बाद आपके घरों में 220 वोल्ट इलेक्ट्रिसिटी आती है। ये ऐसा भी होता है कि मान लो जैसे 6000 वोल्टेज दिया आपने तो वो 1 लाख वोल्ट कर दिया, फिर उसके बाद स्टेप डाउन में 11000 कर दिया, जो आप इस एरिया में देखते हो लिखा होता है डेंजर, फिर उस 11000 से जो है ना आपके पास घरों में अपना, या 11000 से मान लो 2000 कर दिया या ऐसा करके फिर घरों में 220 वोल्ट की सप्लाई आ रही है। तो ये सब ट्रांसफार्मर्स का खेल है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ट्रांसफार्मर। समझ में आया कि नहीं आया? और इसी के साथ यार अपना चैप्टर भी होता है फिनिश। मैं आप लोगों से यार एक ही चीज़ कहूँगा बच्चों कि आप लोगों को ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि आपको पता है, देखो मैं आपको एक बात और कह दूं, प्लस पर फर्स्ट अक्टूबर से एमसीक्यूज आ गए आप लोगों के सारे चैप्टर्स के, ठीक है ना, तो इस चीज़ की भी टेंशन ना ली। ये तो रही पहली बात, ये तो रही फर्स्ट टॉक। दूसरी बात यह है बच्चों कि इस चैनल पर भी ना पूरा अक्टूबर प्रैक्टिस ही करेंगे हम लोग, पूरा अक्टूबर प्रैक्टिस ही करेंगे, तो आप टेंशन तो बिल्कुल भी नहीं लेंगे, ठीक है बच्चा पार्टी। और बाकी आप सभी से मुलाकात करेंगे हम सीधा सीधा आपके अगले सेशन में या अगले वीडियो में। वीके आर्मी कोड को ज़रूर याद रखिएगा और ज़रूर इसको शेयर करते रहिएगा। मिलते हैं आपसे आपके अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बच्चों all the very best, bye all बच्चा पार्टी, एंड यस, जय हिंद, गुड नाइट।